Hey everyone, this is Shweta, welcome to UPSC वाला। वापस आ गए हम आपके लिए एक नया सेशन लेके और आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं हमारा लेटर वैदिक टाइम पीरियड या फिर जिसे कहा जाता है उत्तर वैदिक काल। जैसा कि आप सभी स्टूडेंट्स को पता है कि प्रीवियस जो हमारे दो लेक्चर्स हुए हैं वहां पर हम वैदिक काल के बारे में पढ़ रहे थे। फर्स्ट सेशन में हमने जाना था आर्यंस के बारे में। आर्यंस के जितने भी इंपॉर्टेंट फीचर्स थे, चाहे सेंट्रल एशिया हो गया, वेस्टर्न एशिया हो गया, साउथ सेंट्रल एशिया हो गया, सब कुछ हमने डिस्कस कर लिया था। India में भी जो आर्यंस आए थे उनके स्पेशलाइजेशन या कैरेक्टरिस्टिक इन सभी क्षेत्रों में जो आर्यंस हैं उनसे मैच करते हुए दिखाई देते हैं। ओके, फिर हमने यहीं से कंक्लूजन निकाला कि मोस्ट प्रोबेबली जो आर्यंस हैं वो इन्हीं रीजन से मूव करके हमें India के नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट के सप्त सैंधव प्रदेश में दिखाई देते हैं। और इनिशियली जब आर्यंस India के इस सप्त सैंधव प्रदेश में आकर बसते हैं तो लगभग लगभग 1500 से 1000 ईसा पूर्व तक का जो टाइम पीरियड है उसे हम ऋग वैदिक काल के नाम से जानते हैं। जो हमारा प्रीवियस लेक्चर था ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके कर चुके थे, अर्ली वैदिक एरा या फिर ऋग वैदिक काल के बारे में हम पढ़ चुके थे। आज का जो हमारा सेशन है यहाँ पर हम जानेंगे उत्तर वैदिक काल या फिर लेटर वैदिक टाइम पीरियड के बारे में कि ऋग वैदिक काल के बाद कौन कौन से ऐसे चेंजेस आए जिसकी वजह से हमें वैदिक काल में एक नया स्ट्रक्चर दिखाई दिया, चाहे हम बात करें सामाजिक रूप से, आर्थिक रूप से, राजनीतिक, धार्मिक या फिर निवास के रूप से। ओके, तो बेसिकली आज हम लेटर वैदिक टाइम पीरियड डिस्कस करने वाले हैं। जिन भी स्टूडेंट ने अर्ली वैदिक को अच्छे से पढ़ा था वो बहुत इजीली इस कंसेप्ट को समझ जाएंगे, इस चेंज को समझ जाएंगे। और हमें चेंज ही लेकर चलना है, पूरे एंशिएंट, मिडेवल, मॉडर्न हमें चेंज को समझना है। बदलाव कहाँ के बदलाव को समझना है, समाज में क्या बदलाव हो रहा है, इकोनॉमिकली आर्थिक रूप से क्या बदलाव हो रहा है, धार्मिक रूप से क्या बदलाव हो रहा है, राजनीतिक रूप से क्या बदलाव हो रहा है, तो और चाहे हम बात करें टेरिटरी या क्षेत्रीय रूप से क्या बदलाव हो रहा है, इन बदलाव को अगर आप समझ पाएंगे, कनेक्ट कर पाएंगे, लिंक कर पाएंगे, उतना ज्यादा आपका सब्जेक्ट पर कमांड होगा। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारे आज के सेशन को। बाकी यहाँ पर आप ये देख सकते हैं जो भी आपको ये बैचेस के रिगार्डिंग इंफॉर्मेशन दी गई है। बढ़ते हैं, डायरेक्ट आते हैं हमारे लेटर वैदिक टाइम पीरियड पर। ओके, उत्तर वैदिक अवस्था, राज्य और वर्णव्यवस्था की ओर बेसिकली बात कर रहा है ये लेटर वैदिक टाइम पीरियड। थोड़ा सा मैं आपको समझा दूं फिर हम आगे जाएंगे। देखो आ, पूरा का पूरा जो वैदिक काल है या फिर जो vedic age है इसे हम कब से कब तक मानते हैं, मतलब इसका टाइम पीरियड हमने कब से कब तक का माना है। वैदिक काल का हम टाइम पीरियड मानते हैं 1500 से लेकर लगभग 600 ईसा पूर्व या बीसी तक का टाइम पीरियड हम बोलते हैं। ये कौन सा एरा चल रहा है, वैदिक एरा चल रहा है। फिर हमने देखा इस वैदिक काल को दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, एक जिसे आप बोलते हैं अर्ली वैदिक एरा, दूसरा जिसे आप बोलते हैं later Vedic era. Early Vedic era 1500 to 1000 BC, जिसके बारे में ऑलरेडी हम प्रीवियस लेक्चर में डिस्कस कर चुके थे। लेटर वैदिक एरा 1000 से लेके 600 बीसी के बारे में हमें पढ़ना है आज के सेशन में। उत्तर वैदिक काल ये हमें पढ़ना है। ठीक है, अब इंपॉर्टेंट क्या है कि जो अर्ली वैदिक है और लेटर वैदिक है, इनकी लोकेशन आपको समझनी है। जो पूर्व वैदिक काल के लोग थे वो इस क्षेत्र में आके बसते हैं जिसे बोलते हैं आप सात नदियों वाला क्षेत्र, इंडियन सब कॉन्टिनेंट का, Sindhu, Jhelum, Chenab, Ravi, Beas, Sutlej, Saraswati. Okay, later Vedic time period के टाइम पीरियड में यही लोग मूव कर जाते हैं कहां पर, ये गंगा यमुना दोआब, गंगा घाटी वाले क्षेत्र में। तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट चेंज है कि इनका लोकेशन बदलेगा। अब दूसरा दिमाग में क्वेश्चन आता है कि भाई क्या ऐसा हुआ जिसकी वजह से इनके स्थान में हमें परिवर्तन दिखाई दिया, कोई तो रीजन होगा ना जिसकी वजह से हमें इनका लोकेशन बदलते हुए दिखाई दिया। तो एक जो बड़ा चेंज माना जाता है वो क्या कि एक नया मेटल इन्हें मिलता है जिसका ये यूज करना चालू करते हैं और उस धातु को हम क्या बोलते हैं, लौह धातु, ओके, आयरन या आयन। तो ये पता लगता है कि 1000 ईसा पूर्व के आसपास लौह धातु जो है वो इन्हें मिल गई और इसका ये प्रयोग चालू करेंगे। जब ये लोहे का प्रयोग चालू करेंगे तो क्या बनाएंगे, लोहे के बहुत सारे कृषि से संबंधित औजार बनाएंगे, कुल्हाड़ियां बनाएंगे। और लोहा क्या है, एक ठोस धातु है, तो उसी ठोस धातु का प्रयोग करके ये क्या करते हैं, इस क्षेत्र की ओर बढ़ क्यों नहीं पा रहे थे। ये पूरा का पूरा क्षेत्र आज भी आप देखो यूपी बिहार क्या है, पूरा आ, आ, घना बसा हुआ क्षेत्र है। यहाँ पे एग्रीकल्चर बहुत ही डेंस फॉर्म में किया जाता है ना, एग्रीकल्चर बहुत ज़्यादा किया जाता है। उसका रीज़न क्या है कि भाई यहाँ पे पानी की अच्छी व्यवस्था है, मानसून अच्छा खासा रेनफॉल करता है, यहाँ पर उपजाऊ मृदा बाढ़ अपने साथ बहा कर लाती है। तो ये वाला जो क्षेत्र था ना, घने जंगल वाला क्षेत्र था। अब प्रॉब्लम क्या थी कि इस क्षेत्र में जाने के लिए जंगलों की कटाई सफाई होना बहुत जरूरी था और जंगलों को काटने के लिए कोई ठोस धातु की आवश्यकता थी। जैसे ही वन थाउजेंड बीसी के आसपास लोहे का प्रयोग चालू हुआ, उसकी कुल्हाड़ियाँ बनाई गई और ऐसा हमें ज्ञात होता है कि उन कुल्हाड़ियों से इन जंगलों की सफाई चालू हुई और धीरे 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 ये लोग आके इस वाले रीजन में सेटल होने लग जाते हैं। और जब ये लोग इस क्षेत्र में सेटल होते हैं फिर देखिएगा किस तरह से इनकी अर्थव्यवस्था, सामाजिक व्यवस्था, राजनीतिक व्यवस्था, धार्मिक व्यवस्था, प्रशासकीय व्यवस्था सब कुछ बदलता है। फिर भी फिर भी इसे हम किस में पढ़ते हैं, vedic age में। तो अब दिमाग में क्वेश्चन आएगा कि जब इतना सारी चीज बदल गई तो फिर इसको वैदिक में पढ़ते क्यों हैं? इसलिए पढ़ते हैं क्योंकि पहले भी ग्रामीण था, बाद में भी ग्रामीण ही रहा। अर्ली वैदिक टाइम पीरियड के लोग भी गांव ग्रामीण सभ्यता से संबंध रखते थे और लेटर वैदिक टाइम पीरियड के लोग भी गांव या ग्रामीण व्यवस्था से संबंध रखते थे, यानी दोनों ही ग्रामीण बने रहे। अगर यहाँ पे अर्बनाइजेशन हो जाता, नगरीय सभ्यता आती, तो फिर हम इसको अलग से पढ़ते, लेकिन क्यों भी, क्योंकि ये भी ग्रामीण सभ्यता से ही जुड़े रहे, इसी वजह से इस सबको हम वैदिक काल में डालते हैं। लेकिन वैदिक काल के ही दो फेज है, एक अर्ली वैदिक और एक लेटर वैदिक। आई होप यहां तक सभी के समझ में आ गया होगा। अर्ली वैदिक बहुत डिटेल से मैं पढ़ा चुकी थी, डायरेक्ट आते हैं हमारे इस चैप्टर पर। क्या बोल रहा है, उत्तर वैदिक अवस्था चैप्टर का नाम बोल रहा है लेटर वैदिक टाइम पीरियड।
राज्य और वर्णव्यवस्था की ओर। आज आप इंडियन society में एक चीज को बहुत अच्छे से ऑब्जर्व करते होंगे, वर्णा सिस्टम। वर्णा सिस्टम क्या होता है? चार वर्ण जो है हमारे समाज में दिखाई देते हैं, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र। ओके, बेसिकली इसे हिंदू समाज से जोड़कर देखा जाता है, वहां पर ये वर्ण व्यवस्था चलती है। तो ये वर्ण व्यवस्था जो आज हमें इंडियन society में दिखाई देती है, लेकिन बहुत जटिल फॉर्म में, मतलब इसका रूप बहुत जटिल हो चुका है। तो बेसिकली ये वर्ण व्यवस्था यहीं से इंट्रोड्यूस्ड होते हुए दिखाई देती है। और दूसरा राज्य का कंसेप्ट, कंसेप्ट अभी तक जो भी हमने पढ़ा था, चाहे हमने सबसे पहले स्टोन एज के बारे में पढ़ा, चाहे हमने सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में पढ़ा या अर्ली वैदिक टाइम पीरियड के बारे में पढ़ा, यहाँ पे राज्य का कंसेप्ट नहीं हमें दिखाई देता है। पहली बार यहाँ पर स्टेट का कंसेप्ट आएगा। स्टेट का कंसेप्ट का मतलब क्या है कि अब यहाँ पर जब लोग गंगा घाटी में जाएंगे, वहां जाकर बसी लेंगे, बसेंगे, और जब आप बसेंगे ना तो वहां का जो कबीले का राजा होगा ना, वो अपने आप को उस क्षेत्र, उस राज्य का राजा बताएगा। वो बोलेगा कि ये जो पूरा का पूरा क्षेत्र है, ये जो पूरा का पूरा लैंड है, टेरिटरी है, इसका मैं राजा हूं। और यहां से एक टेरिटरी या फिर स्टेट का कंसेप्ट आएगा छोटे लेवल पर, जिसे हम बोलते हैं जनपद। तो पहली बार हमें जनपद का कंसेप्ट यहां पर दिखाई देता है। जनपद बेसिकली क्या बोलता है? जन मतलब लोग, पद मतलब पांव। तो जब लोग एक जगह पर बसे और टेरिटरी का इंपॉर्टेंस हो जाए, जमीन का महत्व हो जाए, तो फिर वहां पर हमें राज्य का कंसेप्ट दिखाई देता है। और पहली बार जनपद यहीं पर बनता है, जो आफ्टर 600 बीसी हमें महाजनपद और फिर मौर्यन एम्पायर इस तरह से बनते हुए दिखाई देगा। तो अभी तो बहुत सुंदर है History, और बहुत सारे स्टूडेंट्स के मैं कमेंट्स देख रही हूँ, बोल रहे हैं मॉडर्न History, बिल्कुल मॉडर्न History पर भी आएंगे, लेकिन देखिए ancient history का एक अपना इंपॉर्टेंस है, हमें कुछ भी स्किप नहीं करना है, हम ऐसे ही चीज़ों को लेकर चलेंगे, ठीक है। तो मॉडर्न पर हम जाएंगे, एक समय आएगा जब हम वहां पर पहुंचेंगे, उसे भी बहुत अच्छे से पढ़ेंगे, लेकिन अभी हमें पूरा किधर ध्यान देना है, एंशिएंट की तरफ। और कुछ बच्चों के दिमाग में ये भी रहता है कि मॉडर्न से ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं, डायरेक्ट उधर ही क्यों नहीं पहुंचते। मॉडर्न से कितने भी क्वेश्चन आए, अगर आपका जो History है, History कैसा है, आप किसी व्यक्ति के जीवन के बारे में पढ़ रहे हो, अब यहाँ पे भारत के जीवन के बारे में आप पढ़ रहे हो, तो किसी व्यक्ति के जीवन के पिछले पड़ाव को छोड़कर डायरेक्ट कुछ आगे का पड़ाव पढ़ोगे तो आप व्यक्ति को कैसे समझ पाओगे। तो एक्चुअली समझने के लिए आपको पुराना पड़ाव, फिर बाद का पड़ाव, फिर बाद ऐसे चलना पड़ेगा स्टेप बाय स्टेप। तो मॉडर्न को समझने के लिए एंशिएंट भी बहुत जरूरी है, ठीक है। तो हम आएंगे, थोड़ा सा बस पेशेंस रखिएगा। अब बढ़ते हैं, यहाँ पर पहला क्या पॉइंट बोल रहा है, आर्यों का उत्तर वैदिक काल में विस्तार। ये आर्यंस का जो लेटर वैदिक टाइम पीरियड है 1000 टू अप्रॉक्स मानकर चलते 600, कहीं 500 लिखा है, तो इसमें हमें बहुत ज्यादा विवाद में नहीं जाना है, 100 इधर उधर क्यों कर दिया, चलता है इधर, क्योंकि हमें एग्जैक्ट जो टाइम पीरियड है वो कब पता लगता है, ये जो डेट्स में क्लैरिटी वो कब आती है, जब अलेक्जेंडर, जिसको आप बोलते हैं सिकंदर, उसका इन्वेजन होता है। तो हमें बताया यूनानी लोग को काफ़ी डेट्स की अच्छी समझ थी, ऐसा नहीं था कि भारतीय भारतीय भी डेट की समझ समझ रखते थे अच्छी खासी, लेकिन वहाँ से थोड़ा सा हम टैली कर पा रहे थे और बहुत क्लैरिटी हुई तीन सौ तेईस ईसा पूर्व के आसपास डेट्स को लेकर। फिलहाल आते हैं आर्यों का उत्तर वैदिक काल में विस्तार। लेटर वैदिक टाइम पीरियड में आर्यंस का एक्सपांशन कैसे हुआ? ओके, उत्तर वैदिक काल का इतिहास मुख्यतः उन वैदिक ग्रंथों पर आधारित है। अब आप बोलेंगे जी हमें अर्ली वैदिक टाइम पीरियड के बारे में कैसे पता लगा, तो भाई आज से 4000 साल पहले की बात है, कैसे पता लगा? तो एक तो पुरातात्विक साक्ष्य जो मिले और उस साक्ष्य को हमने कैसे टैली किया, क्योंकि अर्ली वैदिक टाइम पीरियड का हमें एक ग्रंथ मिलता है, सबसे प्राचीन वैदिक ग्रंथ जिसे आप बोलते हैं ऋग्वेद। तो ऋग्वेद को ध्यान में रखते हुए पूरा ऋग्वैदिक काल हमने एक तरह से एक्सप्लेन किया, लेकिन उतना ही बताया जितने का हमें एविडेंस मिला है। ओके, ऐसे ही अब लेटर वैदिक टाइम पीरियड में भी हमें कई सारे वैदिक ग्रंथ दिखाई देते हैं। अर्ली वैदिक का तो हमें ऋग्वेद ही दिखाई देता है, लेकिन लेटर वैदिक टाइम पीरियड में यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, ब्राह्मण, अरण्यक, उपनिषद, ये सारे वैदिक टेक्स्ट जो हैं वो हमें लेटर वैदिक टाइम पीरियड में दिखाई देते हैं। तो लेटर वैदिक टाइम पीरियड के बारे में ज्यादा डिटेल इंफॉर्मेशन मिलती है, हालांकि कंपाइल बहुत इन्हें लेट किया गया है। तो उत्तर वैदिक काल का इतिहास मुख्यतः उन वैदिक ग्रंथों पर आधारित है जिनकी रचना ऋग्वैदिक काल के बाद हुई थी। ओके, ऋग्वेदोत्तर काल मतलब ये 1000 ईसा पूर्व के बाद वाला जो समय है उसको बोला जाता है ऋग्वेदोत्तर काल में कौन-कौन से हमें दिखाई देते हैं। सामवेद के अतिरिक्त दो संकलन तैयार किए गए हैं। आ, आ, बोल रहा है कौन-कौन सा, ठीक है, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद सम्मिलित है। सॉरी, यहाँ पर ऋग्वेद आ जाएगा। ठीक है, तो आपको ध्यान रखना है कि टोटल जो हमारे वैदिक टेक्स्ट है, जिसको आप बोलते हो वैदिक ग्रंथ है, इस वैदिक ग्रंथ में एक तो आता है बच्चों वेद आता है, वेद के बाद हमें दिखाई देता है ब्राह्मण, ब्राह्मण के बाद हमें दिखाई देता है अरण्यक, अरण्यक के बाद हम देखते हैं उपनिषद। ठीक है, उपनिषद का भी आज मैं थोड़ा सा जिक्र करूंगी। आ जाते हैं डायरेक्ट वेद। चार वेद हैं, एक जिसको आप बोलते हैं ऋग्वेद, दूसरा यजुर, तीसरा सामवेद और लास्ट अथर्ववेद। तो ये जो है ये अर्ली वैदिक टेक्स्ट है जिसको आप ऋग्वेद बोल रहे हैं। बाकी जो है ना यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद बोल रहा है, ये तीनों जो है बाद में संकलित किए गए हैं, लेटर वैदिक टाइम पीरियड के बारे में ये बताते हैं। ठीक है, यजुर्वेद बेसिकली किस पर आधारित है? ठीक है, यजुर्वेद क्या है, जो आपका ऋग्वेद में जितनी भी चीजें बताई गई है ना, जैसे कि श्लोक वगैरह जो भी बताए गए हैं ऋग्वेद में, या फिर जो भी बता रखा है कि हमें कैसे स्तुतियों के माध्यम से पूजा करनी चाहिए, तो यजुर्वेद बेसिकली क्या डिफाइन करता है, ये बताता है कर्मकांड को कि वो पूजा पाठ किस तरीके से होनी चाहिए। मैं आपको बहुत सिंपल से एग्जाम्पल्स देती हूँ। फॉर एग्जाम्पल, आपने देख रखा है कि जिनके भी घर में मूर्ति पूजा होती है, मूर्तियों का भी एक स्पेसिफिक स्थान होता है, इस दिशा में रखना चाहिए या इस वाले भगवान को इन वाले भगवान जी के बगल में रखना चाहिए, इस रंग का पुष्प अर्पित करना चाहिए। विधि जब भी होती है पूजा पाठ की तो उसमें एक प्रॉपर विधि विधान होता है। विधि मतलब क्या होता है? कानून। तो पूजा का भी एक विधि विधान होता है कि पहले आप चंदन लगा रहे हैं, फिर पुष्प अर्पित कर रहे हैं। कोई भी इसको धर्म से जोड़कर वैसे नहीं देखेगा कि यहाँ पे कोई अलग तरह की शिक्षा दी जा रही है, बस इतना ध्यान रखना है कि ये जो प्रोसीजर हो रहा है ना, इसको बोलते हैं विधि विधान। और यजुर्वेद बेसिकली इसी विधि विधान की बात करता है। सभी के समझ में आ गया? तो यजुर्वेद जो है ना, वो कर्म कांड के बारे में बताता है कि किस तरीके से, किस व्यवस्था से आपको ईश्वर को प्रसन्न करना है, वो जो पूरा का पूरा विधि है ना, वो यहाँ पर लिखा गया है, ठीक है। आ, जैसे जलता हुआ दिया बुझ जाए, बुझ जाए तो फिर उसके लिए क्या करना चाहिए, ये सारी चीजें मैंने जस्ट एक एग्जांपल दिया है। सामवेद के बारे में देखो, सामवेद जो है वो बेसिकली नाम से ही पता लग रहा है, संगीत से संबंधित है। भारतीय संगीत का जनक भी कहा जाता है सामवेद को। बहुत मैं फैक्ट पे नहीं जाऊंगी। तो सामवेद में क्या है, बस यही है कि जो ईश्वर हैं उनको प्रसन्न करने के लिए नॉर्मल श्लोक कहाँ पर हमें दिखाई देते हैं, ऋग्वेद में। ऋग्वेद में सारे श्लोक लिखे गए हैं, लेकिन जो गाए जा सकने वाली चीजें हैं वो हमें कहाँ लिखी गई है, सामवेद में। फॉर एग्जाम्पल, जैसे आप आरती गाते हैं तो आरती क्या हो गया, आरती भी तो क्या है, ईश्वर की आराधना ही है, लेकिन गाकर हम उसे कर रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं, तो वो हमें कहाँ दिखाई देता है, सामवेद। अथर्ववेद सबसे अंतिम हमें दिखाई देता है वेद। अथर्ववेद बेसिकली ये सामाजिक व्यवस्था, जादू टोना, बीमारी उपचार, इनसे संबंधित जो चीजें हैं वो कहाँ पर हमें दिखाई देती है, अथर्ववेद में दिखाई देती है। ओके, तो बेसिकली ये हमें चार वेद दिखते हैं, जिसमें से अर्ली वैदिक टाइम पीरियड के बारे में तो ऋग्वेद बताता है, बाद में हमें तीन वेद और दिखाई देते हैं, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद। ये हमें उत्तर वैदिक काल के बारे में बताता है। तो जो अभी आप उत्तर वैदिक काल पढ़ रहे हैं ना, और इसमें मैं बताऊंगी ये कहाँ पर फैले थे, क्या कर रहे थे, उसमें हमारे इन वैदिक ग्रंथों ने काफी मदद किया है। ओके, सभी के समझ में आया? चलो आगे बढ़ जाते हैं। वैदिक संहिताओं के बाद ये जितने भी वैदिक, सॉरी, ये जितने भी वेद है ना, चार वेद, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, बोल रहे हैं इनको क्या बोलते हैं, संहिताएं, है ना। इसमें सारे क्या है, श्लोक लिखे ना, सूक्त, तो इन्हें बोला जाता है संहिताएं। तो बोल रहे हैं कि वैदिक संहिताओं, वैदिक संहिताओं का क्या मतलब हो गया, ये वेद की बात कर रहा है, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद। तो यहाँ पर राइटर बता रहे हैं कि इन वैदिक संहिताओं के बाद भी कई सारे वैदिक ग्रंथ लिखे गए हैं, जिन्हें हम क्या बोलते हैं, ब्राह्मण कहते हैं। इनमें वैदिक अनुष्ठान की विधियां लिखी गई हैं कि जितने भी वैदिक अनुष्ठान है उसको किस प्रकार से किया जाएगा और उनकी सामाजिक धार्मिक व्याख्या भी की गई है। तो देखिए लेटर वैदिक टाइम पीरियड में ये हमें वैदिक टेक्स्ट तो मिलते ही हैं, इसके अलावा इन वैदिक संहिताओं के अलावा भी कुछ वैदिक ग्रंथ मिलते हैं जिसमें हमें ब्राह्मण नामक ग्रंथ दिखाई देता है। ठीक है, अब ये थोड़ा सा पिक्चर फॉर्म में देख लीजिए ये रहा लोकेशन लेटर वैदिक टाइम पीरियड के लोगों का। ये बाद में आएंगे पिक्चर पे, पहले इधर आ जाओ, एक सेकेंड, ठीक है। तो यहाँ पर इनके बारे में थोड़ी सी चीजें बता दी गई हैं। जैसे सबसे पहले बात कर रहे हैं लोकेशन की। अर्ली वैदिक टाइम पीरियड के लोग कहाँ रहते थे बच्चों? इस सप्त सैंधव प्रदेश में। लेकिन लेटर वैदिक टाइम पीरियड के लोग कहाँ रहने लगे? ये देखिए, ये वाला जो क्षेत्र है ना, यहाँ पर आकर ये बसेंगे। और ये यहाँ पर आकर कैसे बसे? तो ये जितने भी वैदिक टेक्स्ट हमें दिखाई देते हैं, चाहे हम यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद या फिर ब्राह्मण की बात करें, ये सब हमें किसके बारे में बताते हैं? लेटर वैदिक टाइम पीरियड के बारे में बताते हैं। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। आ, आगे बोल रहा है इन्हें चित्रित धूसर मृदभांड स्थल कहते थे क्योंकि यहाँ के निवासी मिट्टी के चित्रित और भूरे रंग के कटोरों और थालियों का प्रयोग करते थे। वे लोहे के हथियारों का भी प्रयोग किया करते थे। ओके, सो स्लाइड्स ना गड़बड़ हो गई हैं, उन्होंने क्लास लगाते हुए स्लाइड ऊपर नीचे कर दी है।
लाइव चल रही रिकॉर्डिंग पॉज नहीं की?
रिकॉर्डिंग चल रही है, नहीं पॉज नहीं किया हुआ है। ये कैसे लगाते हुए पूरा गड़बड़ कर दिया है क्या इन्होंने? चलिए तो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर क्या बता रहे हैं, इन्हें चित्रित धूसर मृदभांड स्थल भी कहते थे क्योंकि ये जिस क्षेत्र में रहते थे ना, जैसे मैंने अभी बताया कि बेसिकली इनका निवास कहाँ पर दिखाई देता है, तो ये इस सप्त सैंधव प्रदेश से गंगा घाटी की तरफ आ जाते हैं। और जहां पर ये आए, जो इनकी लोकेशन थी, जब उस लोकेशन की पोटरी को देखा गया, मिट्टी के बर्तन को देखा गया, तो पाया गया कि इनके द्वारा चित्रित धूसर मृदभांड का प्रयोग किया जाता था। इस तरह के चित्रित और धूसर रंग के मृदभांड ये प्रयोग करते थे क्योंकि यहाँ के निवासी मिट्टी के चित्रित और भूरे रंग के कटोरों और थालियों का प्रयोग करते थे। इस वजह से जहां पर लेटर वैदिक टाइम पीरियड के लोग रहते थे उस जगह को क्या कहा जाता था? चित्रित धूसर मृदभांड स्थल कहा जाता था। तो कभी भी ये टर्म यूज होगा आपको तुरंत समझ जाना है कौन सी जगह है वो लेटर वैदिक टाइम पीरियड की। नेक्स्ट, वे लोहे के हथियारों का भी प्रयोग करते थे। तो राइटर बोल रहा है कि हमें यह भी पता लगा जब हमने उस लोकेशन को देखा तो हमें आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस मिले, मतलब पता कैसे लग रहा है हमें कि ये लोग इस जगह पर आकर बसे। तो एक तो वैदिक टेक्स्ट से पता लग रहा है, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, ब्राह्मण, इसके बारे में जानकारी दे रहे हैं। दूसरा कि हमें पता लगता है कि ये किस बर्तन का यूज करते हैं, इस तरीके के बर्तन का यूज, यूज करते हैं, चित्र धूसर मृदभांड। हमें यह भी पता लगता है कि ये लोहे के हथियारों का प्रयोग करते थे और ये लोहे के हथियार या चित्र धूसर मृदभांड हमें कहाँ मिलते हैं, इसी गंगा घाटी वाले रीजन में। तो ये आर्कियोलॉजिकल एविडेंस भी तो जस्टिफाई कर दे रहे हैं ना कि ये यही रहते थे, केवल आप लिखावट पर नहीं गए। आपने देखा कि जो जिन, जिनका ये प्रयोग करते थे, क्या ऐसी वस्तुएं हमें इस जगह से मिल रही है? बिल्कुल मिल रही है। इनके मिट्टी के बर्तन, इनके लोहे के औजार सब हमें उसी गंगा घाटी वाले क्षेत्र से मिलते हैं। ओके, आगे बोलते, बोलते, बोलता है राइटर कि उक्त ग्रंथों से प्रकट होता है कि पंजाब से आर्यजन गंगा यमुना दोआब के अंतर्गत संपूर्ण पश्चिमी उत्तर प्रदेश में फैल गए। तो इनिशियली आर्यजन कहां पर फैले हुए थे? इस सप्त सैंधव प्रदेश में। लेकिन हमें वैदिक टेक्स्ट से पता लगता है कि धीरे धीरे ये मूव करते हुए किधर जाएंगे बच्चों, इस क्षेत्र में मूव कर जाएंगे। ओके, और ये यूपी का जो वेस्टर्न वाला पार्ट है ना, इस पूरे पश्चिमी क्षेत्र में इनका विस्तार हमें दिखाई देता है। ओके, दो प्रमुख कबीले। अब यहां पर बात कर रहा है कि कैसे, क्या कोई एविडेंस है, कुछ आपको दिख रहा है? बिल्कुल दिखता है। हमें पता लगता है कि दो फेमस कबीले। अब आपको जब भी कबीले की बात करेगा तुरंत क्लिक कर जाएगा। हमने क्या डिस्कस किया था कि आर्यन से छोटे-छोटे ब्रांचेस में India में आ रहे थे और बेसिकली आर्यंस का अपना एक कबीला हुआ करता था, हर एक आर्यन का एक ग्रुप होता था, ठीक है। तो ऐसे ही दो फेमस कबीले हुए जो कि युद्ध किया करते थे, एक जिसका नाम था भरत कबीला और दूसरा जिसका नाम था पुरु कबीला, ठीक है। आगे चल के ये भरत और पुरु एक हो गए ये कबीले, और ये एक होकर किस नाम से जाने गए? कुरु नाम से जाने गए। और ये जहां पर बसे उस क्षेत्र को क्या कहा गया? कुरुक्षेत्र कहा गया। ओके, सभी के समझ में आ गया। कुरुओं ने दिल्ली क्षेत्र और दोआब के ऊपरी भाग पर अधिकार जमाया, क्योंकि आपको पता है कि ये लोग को लोहा मिल जाएगा, ये जंगलों की सफाई करेंगे और जंगलों की जैसे जैसे सफाई होगी जमीन खाली होता है होती जाएगी, जमीन पे क्या करेंगे, खेती करेंगे, और खेती का ही मतलब ही होता है एक स्थान पर बैठ जाना। और यहाँ से ये अपना एक टेरिटरी डिसाइड करते हैं, डिफाइन करते हैं। तो हमें पता लगता है कि भरत और पुरु नामक जो अर्ली वैदिक टाइम पीरियड का कबीला था वो आगे चलकर एक हो गए, कुरु नाम से जाने गए। और ये जो कुरु कबीला था ये कहाँ बसता है? दिल्ली और उसके आसपास के क्षेत्र में आकर बसता है, ठीक है, जो कि आगे चल के कुरुक्षेत्र नाम से जाना गया। तो इस तरह से अब छोटे-छोटे जनपद बनेंगे। ओके, तो कबीले अब बसेंगे और बसकर जनपद का निर्माण करते हैं। इन्होंने अपनी राजधानी हस्तिनापुर को बनाया। कुरुकुल का इतिहास भारत के भारत युद्ध, आप सभी ने एक युद्ध के बारे में सुना होगा जिसे हम बोलते हैं महाभारत, उस पर हमारा एक काव्य है, एपिक है, जिसको आप महाभारत बोलते हैं। तो बोल रहा है कि जो कुरु नामक कुरुकुल का इतिहास हमें पूरा कहाँ दिखाई देता है, भारत युद्ध को लेकर मशहूर है। ओके, जिस पर महाभारत नामक विख्यात महाकाव्य लिखा है। तो बेसिकली यहाँ पर बता रहा है कि जो कुरुकुल से संबंधित एक बहुत फेमस वॉर दिखाई देता है, भारत वॉर, जिससे हमें जिस पर हमें एक एपिक मिलता है महाभारत, ओके, और इससे भी हमें काफ़ी कुछ इस टाइम पीरियड के बारे में पता लगता है। तो यहाँ से कुछ आपको समझ में आ रहा है, जिस महाभारत हम एपिक को पढ़ते हैं एक्चुअली वो जिस वॉर के बारे में बताता है वो वॉर कब हो रहा होगा, वो हो रहा होगा लेटर वैदिक टाइम पीरियड में आफ्टर 1000 बीसी के आसपास, ओके, क्योंकि वो जिस क्षेत्र में हो रहा है उस समय जनपद वाला कंसेप्ट आ चुका था। क्लियर हो गया, सभी के समझ में आ गया? चलो जी आगे बढ़ जाते हैं नेक्स्ट। आगे वे पांचालों से भी मिल गए, ठीक है। तो हमें पता लगता है ये जो कुरु कबीला था ये पांचाल से भी मिल जाते हैं। इधर आ जाइए, ये वाला जो क्षेत्र है ना इसे पांचाल बोल बोला जाता है। तो आगे वे पांचालों से भी मिल गए जो कि दोआब के मध्य भाग पर काबिज थे, ओके। तो ये इस क्षेत्र में हमें दिखाई देते हैं और पांचाल जो है हमें मध्य भाग में दिखाई देते हैं दोआब वाले रीजन के। दोआब मतलब दो नदियों वाला क्षेत्र, गंगा यमुना दोआब, ठीक है। इस प्रकार कुरु पांचालों की सत्ता दिल्ली क्षेत्र पर और दोआब के ऊपरी और मध्य भाग पर फैल गई। तो हमें दिखाई देता है इधर कुरु दिखाई दे रहे हैं, इधर पांचाल दिखाई दे रहे हैं। ये पूरा का पूरा जो क्षेत्र है कौन सा है, ये दोआब का पश्चिमी या मध्य वाला क्षेत्र हमें दिखाई देता है। उत्तर वैदिक काल का अंत होते होते, उत्तर वैदिक काल कब खत्म होता है बच्चों? 600 ईसा पूर्व के आसपास। वैदिक लोग दोआब से पूरब की ओर और पूर्वी उत्तर प्रदेश के कौशल और उत्तरी बिहार के विदेह में फैल गए। तो जैसे जैसे टाइम बढ़ता जाएगा, मतलब 1000 से 600 ईसा पूर्व के आते आते हमें पता लगता है कि यही लेटर वैदिक टाइम पीरियड के लोग इधर आकर फैल जाते हैं। कहां पर? तो ये बोल रहा है पूर्वी उत्तर प्रदेश। अभी तक हम यूपी का कौन सा वाला पार्ट, पश्चिमी मध्य हिस्सा देख रहे थे जहां पर ये बसते हैं, लेकिन धीरे धीरे जैसे लेटर वैदिक टाइम पीरियड बीतता जाता है 600 ईसा पूर्व के आसपास हमें पता लगता है ये किधर जाकर बसते हैं, कौशल वाले रीजन में बसते हैं। ये रहा कौशल वाला, ये रहा पूर्वी विदेह। तो इधर आकर धीरे धीरे इनका फैलाव दिखाई देता है 600 ईसा पूर्व के आसपास तक। विस्तार के दूसरे दौर में वैदिक लोग इसलिए सफल हुए क्योंकि उनके पास लोहे के हथियार और अश्वचालित रथ थे। बोल रहे हैं कि ये जो इनका एक्सपांशन हो रहा है ना, सप्त सैंधव प्रदेश से दोआब वाले क्षेत्र में, गंगा यमुना दोआब के पहले पूर्वी हिस्सा, फिर मध्य हिस्सा, फिर पश्चिमी क्षेत्र में जाते हैं कौशल विदेह वाले रीजन में। तो बोल रहे हैं ये पूरा का पूरा सक्सेसफुल इसलिए हुआ क्योंकि इनके पास तेज मूवमेंट के लिए क्या था, अश्व था, घोड़ा था, जिससे ये मूवमेंट बहुत तेजी से कर सकते थे। और दूसरा, उस पूरे जंगलों की सफाई के लिए इनके पास क्या था, लोहे के औजार थे, है ना। तो ये दोनों इनके लिए काफी यूजफुल हुआ और इसका प्रयोग करके ही हमें इनका एक्सपांशन दिखाई देता है इस पूरे क्षेत्र में। सभी के क्लियर हो गया, सभी के समझ में आ गया। तो ये इस क्षेत्र में आए, इस क्षेत्र में इनका निवास दिखता है। हमें कैसे पता लगा? दोनों ही सोर्सेस, लिटरेरी सोर्सेस का भी हमने यूज किया, जैसे कि कुरुक्षेत्र के बारे में पता लगता है हमें, है ना, महाकाव्य है वो बता रहा है किस तरह से यहाँ पे भारत नामक युद्ध हुआ, ये सारी चीजें जो हमें पता लग रही है। ये एक स्टोरी बता रहा है, लेकिन ये प्रॉपर एक लोकेशन की बात कर रहा है ना, कुरुक्षेत्र की। ओके, इसके अलावा बोल रहा है कि हमने आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस से भी इसकी पुष्टि की कि इनके द्वारा चित्रित धूसर मृदभांड प्रयोग किए जाते थे तो वो इसी इलाके में मिल रहा है, लोहे के हथियार प्रयोग किए जाते थे वो इसी इलाके में मिल रहा है। आप समझ पा रहे हैं? तो दोनों के ही पुष्टिकरण करके फाइनली हमने कंक्लूजन निकाला कि लेटर वैदिक टाइम पीरियड के लोग शिफ्ट हो चुके थे सप्त सैंधव प्रदेश से कहां पर, पूरब की ओर, और उसका रीजन क्या था, क्या चीजें इनके लिए हेल्पफुल हो रही थी। तो एक जो आ, लोहा और दूसरा हमें आ, तेज जो अश्व मिल रहे थे वो, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं। अब यहाँ पे बात कर रहा है राइटर किसकी, चित्रित धूसर मृदभांड, लौहावस्था संस्कृति और उत्तर वैदिक अर्थव्यवस्था। बोल रहा है कि ये जो लौह युग वाला कल्चर दिखाई देता है, इनका बेसिकली इकॉनमी किस पर बेस्ड था। जैसे अर्ली वैदिक टाइम पीरियड जो इसके पहले हमने पढ़ा था, हमने जाना ये लोग क्या थे, पशुपालक थे, चरवाहे के रूप में जीवन व्यतीत कर रहे थे। बेसिकली एक कबीला होता था, वो कबीले जानवरों को लेके एक जगह से दूसरी जगह लगातार मूव करते रहते थे। जमीन का महत्व नहीं होता था, कबीले का ही महत्व होता था, और मेन ऑक्यूपेशन उनका पशुपालन था। पशुओं से संबंधित ही उत्पादों का वो उपभोग करते थे। हालांकि वो एग्रीकल्चर करना जानते थे, लेकिन केवल उतनी ही खेती करते थे जितनी उनको आवश्यकता थी, बहुत बेसिक सी। अदरवाइज पूरी तरह वो पशुपालन पर डिपेंड थे। और इसी वजह से पशुओं का क्योंकि उनके जीवन में महत्व था, हम बहुत सारे वर्ड्स देखते हैं जो कि पशु से संबंधित दिखाई देते हैं। लेकिन लेटर वैदिक टाइम पीरियड, क्योंकि यहाँ पर लोहे का हथियार आ रहा है, औजार आ रहा है, लोहे का प्रयोग चालू हो रहा है, तो क्या इनकी इकॉनमी भी पशु पर बेस्ड रही या फिर इनकी इकॉनमी चेंज हो जाएगी, यहाँ पर हमें ये डिस्कस करना है। तो लगभग 1000 ईसा पूर्व के आसपास लोहा मिलता है हमें कहाँ, कर्नाटक के धारवाड़ वाले रीजन में हमें आ, लोहे का आ, लोहा जो है वो दिखाई देने लगता है, उसके एविडेंसेस मिलने लगते हैं। 1000 ईसा पूर्व में लोहा जो है धारवाड़ में मिल रहा है, ऐसा हमें वर्तमान में एविडेंस मिला कि इतने पुराने समय लोहा यहाँ पर मिल चुका था। क्लियर हो गया। उसी समय पाकिस्तान का जो गांधार वाला जो क्षेत्र है ना, वहां पर भी लोहे का प्रयोग होने लगा। लगभग इसी काल में लोहे का प्रयोग पूर्वी पंजाब, पंजाब, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, राजस्थान, मध्य प्रदेश में भी होने लगा। तो बेसिकली ये वो टाइम पीरियड था 1000 ईसा पूर्व के आसपास, जो अर्ली वैदिक लोग थे उन्हीं को मिला ना लोहा, ऋग वैदिक काल के लोग थे उन्हें मिला ना लोहा। कब मिला? 1000 ईसा पूर्व के आसपास। तो यहाँ पर जो हम देखते हैं पंजाब या पूर्वी उत्तर प्रदेश ये वाले क्षेत्र में जब लोहा पता लगता है, एक धातु के बारे में पता लगता है और उसका प्रयोग चालू होगा, तभी तो ये लोग यहाँ से यहाँ मूव करेंगे ना।
लौह अस्त्रों का प्रयोग अब चालू होगा। वैदिक लोगों ने ऊपरी दोआब में सामने आए और अपने बचे खुचे शत्रुओं को परास्त किया। सबसे पहले तो ये अब तेजी से आगे बढ़ेंगे क्योंकि इनके पास में लोहा, लोहे के अच्छे अच्छे अस्त्र बनाएंगे और उससे ये वॉर लड़ लड़ के जो भी इनके थोड़े बोड़े बचे हुए थे शत्रु उनको ये खत्म करेंगे और किस क्षेत्र में इधर की ओर मूव कर जाएंगे। ठीक है, आगे बोल रहा है कि ऊपरी गंगा के मैदानों के जंगलों को साफ भी किया इससे और उसके लिए इन्होंने लोहे की कुल्हाड़ी का काम लिया। तो बेसिकली इनकी मूवमेंट जो रुक रही थी, इनके जो शत्रु यहाँ पर बैठे हुए थे या ये जो घने जंगल थे उससे उनकी मूवमेंट रुक रही थी। लेकिन जैसे ही अर्ली वैदिक टाइम पीरियड के लोगों को 1000 ईसा पूर्व के आसपास लोहे की धातु के बारे में पता लगा, वो बिल्कुल भी नहीं रुकते हैं। बहुत तेजी से मूवमेंट चालू हुई, लोहे के हथियार बने, घोड़ों का प्रयोग करना चालू किया और उन हथियारों, उन औजारों से न केवल जंगलों की सफाई की बल्कि अपने शत्रुओं की भी सफाई कर दी। जितने भी उनके शत्रु सामने आ रहे थे उन सबको निपटाते हुए आगे बढ़ गए। उत्तर वैदिक ग्रंथों में इस धातु को श्याम अयस कहा गया है, श्याम या फिर अयस कहा गया है। बेसिकली लोहे का जो ये प्रयोग कर रहे हैं ना, उसके लिए लेटर वैदिक जो वैदिक टेक्स्ट है उसमें ये टर्म यूज किया गया है, श्याम अयस। ये दिखाता है कि लौह धातु। ओके, आगे बढ़ते हैं। यद्यपि लोहे को कृषि औजार, लोहे के कृषि औजार कम पाए गए, लेकिन इनकी मुख्य जीविका खेती रही। अब देखो लोहे का तो ये प्रयोग कर रहे हैं और लोहे के जो भी बना रहे औजार उससे ज़्यादातर कुल्हाड़ी बना के जंगलों की सफाई कर रहे हैं, लोहे के अस्त्र बना रहे हैं, उससे ये लोग लड़ाई कर रहे हैं। लेकिन अगर हम बात करें कृषि औजारों के बारे में तो हमें पता लगा है कि बहुत ज़्यादा एग्रीकल्चर टूल्स हमें लोहे में नहीं मिलते हैं। मतलब जो पुराने मेटल वाले टूल्स थे जैसे कांसा, तांबा, वो सब चल रहा था। कंपेरेटिवली जब लोहा आया तो ऐसा नहीं था कि बहुत एक्सेस में हमें आयरन टूल्स मिल रहे। तो राइटर बस यही बोलता है कि हमें लोहे के इतने ज़्यादा कृषि के औजार मिले नहीं हैं, लेकिन इसके बावजूद खेती चालू हो चुकी है। खेती बड़े, खेती तो ये पहले ही करना जानते थे। अब ये बोला जाएगा कि लोहे के औजार से या हल वगैरह का प्रयोग करके ज़्यादा गहराई तक जुताई वगैरह ये सब कर रहे थे, तो हमें पता लगता है कि लोहे के कृषि औजार बना तो रहे थे लेकिन बहुत एक्सेस में नहीं बना रहे थे। उसके उसके ऑपोजिट हम देखते हैं कि खेती बड़े लेवल पर चालू हो जाएगी तो खेती बढ़ जाती है। ओके, खेती बढ़ जाती है, लेकिन उस खेती बढ़ाने में लोहे के औजार, कृषि के औजार का बहुत ज़्यादा प्रयोग नहीं कर रहे हैं। ठीक है, और यहाँ पर इनकी जीविका एकदम से चेंज हो जाएगी। तो यहाँ की जो इकॉनमी अर्ली वैदिक की पूरी तरह किस पर बेस्ड थी, एनिमल हस्बेंड्री या पशुपालन पर। लेटर वैदिक टाइम पीरियड का जो पूरा का पूरा इकॉनमी था वो किस पर बेस्ड हो गया, आपका एग्रीकल्चर या फिर खेती पर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, जुताई लकड़ी के फाल वाले हल से होती थी। तो देखिए, भले ये लोग खेती बड़े लेवल पर अब करेंगे, बड़े लेवल का मतलब ये नहीं था, देखो दो चीज होता है, एक होता है उत्पादन, एक होता है उत्पादकता, मतलब एक होता है आपका प्रोडक्शन, ठीक है, और एक होता है प्रोडक्टिविटी, ये यही समझ लो प्रोडक्टिविटी, ठीक है। अब प्रोडक्शन क्या होता है, प्रोडक्शन बढ़ना मतलब क्या होता है, जैसे कि पहले आपके पास में आधा एकड़ खेत था, हाफ एकड़, ठीक है, तो आप हाफ एकड़ में पाँच क्विंटल, मुझे नहीं पता कितना है, लेकिन आप मानकर चलिए पाँच क्विंटल जो है गेहूं यहाँ पर पैदावार हो जा रही है, ओके। अब आपका एरिया बढ़ गया और हाफ एकड़ से कितना आ गया अब आपका, अब आ गया आपका हाफ एकड़ की जगह पर एक एकड़, तो अब आपका एरिया बढ़ गया एक एकड़, तो ऑब्वियस है ना कि भाई पाँच क्विंटल की जगह अब क्या होगा, दस क्विंटल अनाज पैदा होगा। इसको बोलते हैं प्रोडक्शन का बढ़ना, क्योंकि जगह बढ़ गई तो उत्पादन बढ़ गया, समझ में आया, या फिर लोग ज्यादा काम करने लग गए तो उत्पादन बढ़ गया। प्रोडक्टिविटी क्या होती है, प्रोडक्टिविटी ये बोला जाता है कि पहले हाफ एकड़ में अगर पाँच क्विंटल अनाज पैदा हो रहा था तो अब कोई नई टेक्नोलॉजी, नया फर्टिलाइजर, नया एग्रीकल्चर टूल, कुछ ऐसी चीजें आई जिसकी वजह से अब हाफ, हाफ एकड़ में ही आप कितना अनाज पैदा कर सकते हैं, दस क्विंटल अनाज पैदा कर सकते हैं, ठीक है। लोग भी जितने पहले लगे थे उतने ही अभी लगे हैं, पहले पांच लोग करते थे, अभी भी पांच लोग ही। तो यहाँ पर कुछ चेंज हुआ नहीं हुआ, आधा एकड़ ही पहले जमीन थी, पांच ही लोग पहले खेती कर रहे थे, वही अभी कर रहे हैं, लेकिन प्रोडक्टिविटी फिर भी बढ़ गई। उत्पाद उत्पादकता बढ़ना मतलब जो उपज है आपकी बढ़ गई। तो उपज क्यों बढ़ी होगी, या तो आपने कोई अच्छा फर्टिलाइजर टूल फर्टिलाइजर यूज किया होगा, कोई एग्रीकल्चर टूल आपको पता लगा होगा, कोई नई विधि पता लगी होगी। तो सेम ही व्यवस्था के साथ अगर उत्पादकता बढ़ जा सॉरी सेम ही व्यवस्था के साथ अगर आपकी उपज बढ़ जाती है तो उसको बोलते हैं प्रोडक्टिविटी बढ़ना, उत्पादकता बढ़ना। लेकिन सेम विधि नहीं, कुछ चेंजेस, जैसे कि यहां पर आप देख रहे हो कि एरिया बढ़ जा रहा है, ठीक है, एरिया बढ़ने पे तो ऑब्वियस है ना प्रोडक्शन बढ़ेगा। तो लेटर वैदिक टाइम पीरियड में हमें क्या पता लगता है कि जगह बढ़ रही है, जमीन बड़ी मिल रही है, क्योंकि ये लोग जमीन को पूरा साफ कर दे रहे हैं, लोहे की कुल्हाड़ियों का प्रयोग करके जंगल को पूरा साफ कर दे रहे हैं। तो जब ज्यादा जमीन मिलेगी तो खेती अच्छे से होगी, प्रोडक्शन बढ़ जाएगा। लेकिन प्रोडक्शन बढ़ने का मतलब क्या है, जमीन ज्यादा तो लोग भी ज्यादा लगेंगे, खेती होगी लेकिन उस खेती से जो उपज मिल रही है वो लोगों के हिसाब से ही मिल रही है, बहुत ज्यादा प्रोडक्टिविटी नहीं आ रही है, ये वाला सिस्टम नहीं बन रहा है, यही बन रहा है। आई होप आप समझ पा रहे होंगे, कनेक्ट कर पा रहे होंगे। तो बस राइटर यहाँ पर ये बोलता है कि इस टाइम पीरियड में खेती मुख्य व्यवसाय हुई, ठीक है, उत्पादन में वृद्धि हुई, समझ में आ रहा है, लेकिन उत्पादकता नहीं बढ़ी क्योंकि ये लोग लोहे के बहुत ज्यादा एग्रीकल्चर टूल का यूज नहीं कर रहे हैं। अभी भी ये लोग खेती तो बढ़ा दिए, लेकिन खेती में किसका प्रयोग कर रहे हैं, लकड़ी के फाल वाले हल का, यानी कि लकड़ी से बना हुआ जो हल है उसका प्रयोग कर रहे हैं।
अब आप बोलोगे ये कैसे पता लगा, तो अगर लोहे के फाल वाले हलों का प्रयोग करते तो हमें ऐसा एग्रीकल्चर सॉरी ऐसा हमें आर्कियोलॉजिकल एविडेंस मिलता, क्योंकि लोहा तो एक धातु है ना, कुछ तो बचा रह जाता, लेकिन नहीं बचा हुआ इस तरीके का कुछ। तो हम मानकर चल रहे हैं कि ये लोग अभी भी लकड़ी के हलों का प्रयोग कर रहे हैं, क्योंकि लकड़ी जो है जल्दी नष्ट हो जाएगी, इतने समय तक बची नहीं रहेगी, ठीक है। तो एग्रीकल्चर ऑक्यूपेशन हुआ इनका। पहले एनिमल हस्बेंड्री था, पशुपालन से अर्ली वैदिक टाइम पीरियड के लोगों का व्यवसाय क्या था, पशुपालन था। लेटर वैदिक का व्यवसाय क्या हो चुका है, खेती हो चुका है, खेती व्यवसाय हुआ है, लेकिन खेती में उत्पादकता नहीं बढ़ी है, उत्पादन बढ़ा है, क्योंकि जमीन बढ़ गई है, ठीक है। और उसका रीजन क्या बता रहा है कि अभी भी ये लोहे के खेती वाले औजारों का बहुत ज्यादा प्रयोग नहीं कर रहे, लकड़ी के हलों पर ही ये लोग रिलाय कर रहे हैं। ओके, आगे बढ़ते हैं। यज्ञों में पशु बलि के प्रचलन के कारण बैल पर्याप्त संख्या में उपलब्ध नहीं रहे होंगे, इसलिए भी खेती आरंभिक अवस्था में थी। भले खेती के लिए जमीन बढ़ गई, खेती करना चालू कर दिया, वो इनका मेन ऑक्यूपेशन बन गया, लेकिन फिर भी प्रोडक्टिविटी नहीं बन पा रही है। उसका रीजन पहला तो बता रहा है कि लोहे के कृषि औजार का प्रयोग नहीं कर रहे। दूसरा रीजन बता रहा है कि इस टाइम पे, इस टाइम पीरियड में हमें पता लगता है क्या कि ये लोग, एक सेकेंड, इस टाइम पीरियड में हमें पता लगता है क्या कि ये लोग जो है वो जानवरों की बहुत ज़्यादा बलि चढ़ाते हैं। यानी अर्ली वैदिक टाइम पीरियड में आहुति दी जाती थी, लेकिन early vedic period की जो आहुति थी वो किसकी होती थी, घी की, अनाज की, इनकी। later vedic टाइम पीरियड में पशु बलि दिया जाता था बड़े लेवल पर, और जब पशुओं की बलि चढ़ेगी, यानी बैलों की बलि चढ़ रही है, इस तरह के जानवरों की बलि चढ़ी है, उनकी संख्या में कम कमी हो जाएगी। अब बैल का प्रयोग आप किस में करते हैं, खेती करने में करते हैं, उनका गोबर मिलता है उससे क्या बनाते हैं, खाद वगैरह बनाते। तो जहाँ खेती, जहाँ पर भी आप देखो गाँव में खेतीहर लोग जनरली जानवर रखते हैं, क्योंकि जानवर जो है वो उनकी मदद करते हैं खेती करने में, ठीक है, इनडायरेक्टली। ओके, तो यहाँ पर यही बोल रहा है कि खेती में प्रोडक्टिविटी बहुत नहीं बढ़ी, उसका रीजन ये भी था क्योंकि जानवरों की बलि बड़ी संख्या में चढ़ रही थी, तो उनकी संख्या बहुत कम थी। तो इन दोनों कारणों की वजह से भले ऑक्यूपेशन चेंज हुआ, पशुपालक से खेतीहर में कन्वर्ट हुए, लेकिन वो खेतीहर इतने बड़े लेवल पर नहीं हो पाई कि इनको ग्रामीण से नगर बना दे। अभी भी ये रहेंगे क्या, गांव वाले ग्रामीण ही, क्योंकि उत्पादकता नहीं बढ़ रही है, उत्पादन बढ़ रहा है। सभी के समझ में आ गया? चलो जी, अभी ज्यादा इसमें नहीं घिरे रहना, जल्दी जल्दी आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्या बोल रहा है ये, अगले बढ़ते हैं। वैदिक काल के लोग जौ तो उपजाते रहे, लेकिन चावल और गेहूं उनकी मुख्य फसल हो गई। तो पहले ये लोग क्या जौ उपजाते थे अर्ली वैदिक टाइम पीरियड में, और वहां पर अनाज पर बहुत ज्यादा ये फोकस नहीं करते थे, बहुत ज्यादा ज्यादा इनका ध्यान होता था पशुपालन पे, पशु के उत्पाद का ही ज्यादा उपभोग करते थे। लेकिन लेटर वैदिक टाइम पीरियड में इनका पूरा ऑक्यूपेशन चेंज हो चुका था, अनाज पर ये ज्यादा निर्भर हो गए थे। तो हमें पता लगता है कि जौ तो चलेगा ही, लेकिन अब ये दो महत्वपूर्ण अनाज की उपज चालू करेंगे, गेहूं और चावल। और आज भी आप देखिए, जाइए इधर दोआब वाले क्षेत्र में, यहाँ पर आपको क्या दिखाई देता है, गेहूं और चावल की ही पैदावार होती है। ऑलमोस्ट पूरा यूपी बिहार सीजन बना हुआ है। इस सीजन में चावल उगाएंगे, फिर चावल सॉरी धान उगाएंगे, फिर उसकी कटाई, फिर उसके बाद से गेहूं बो दिया जाएगा, फिर उसकी कटाई, यही साइकिल चलता है ना। बीच में थोड़े से और अपने अलग लेवल के उत्पादन कर लिए जाते हैं। वैदिक लोगों का चावल से परिचय सबसे पहले दोआब में हुआ। तो वैदिक लोग पहली बार जो चावल है वो इधर ही पैदा करते हैं। लेटर वैदिक टाइम पीरियड में हमें पता लगता है इनके द्वारा चावल का उपज किया जाता है। India में चावल पहली बार अभी नहीं आया है, वो हम ऑलरेडी देख चुके थे। इंडस वैली सिविलाइजेशन, सिंधु घाटी सभ्यता में चावल की पैदावार चालू हो चुकी है। लेकिन अर्ली वैदिक पशुपालक थे, उनका इतना ध्यान नहीं था, जौ पर ही वो फोकस रखते थे। लेटर वैदिक टाइम पीरियड में ये दोआब गंगा यमुना नदी वाले क्षेत्र में पहली बार ये चावल जो है उसका परिचय होता है, चावल जो है उसकी बुआई चालू होगी, क्योंकि इसके लिए हमें एक टर्म मिलता है वैदिक टेक्स्ट में जिसको बोलते हैं व्रीहि। व्रीहि की पहचान की गई है चावल जैसे अनाज से। इसका अवशेष भी हमें मिलता है कहाँ पर, हस्तिनापुर और अतरंजी खेड़ा। यहाँ पर हमें लोकेशन दिखाई देती है हस्तिनापुर और अतरंजी खेड़ा। ये जो क्षेत्र है ना उत्तर प्रदेश का, यहाँ पर हमें धान के एविडेंसेस मिलते हैं, जिससे पता लगता है कि अब ये लोग के जीवन में नए अनाजों का महत्व दिखाई देगा, जिसमें चावल और गेहूं दिखता है। ठीक है, आगे बढ़ जाते हैं। इस काल में कलाओं और शिल्प का भी उदय हुआ। अब ये लोग का जो ऑक्यूपेशन था वो तो चेंज हो रहा है। ऑक्यूपेशन हमें दिखाई देता है एनिमल हस्बेंड्री से किधर मूव कर गए, ये मूव कर गए एग्रीकल्चर की तरफ। लेकिन अदर क्राफ्ट और एक्टिविटीज भी इनकी चल रही थी। इस काल में कलाओं और शिल्प का उदय हुआ। हमें पता लगता है कि अलग अलग क्रिएटिविटी चलती है, जैसे कि लोहार हो गए, धातुकार हो गए, उनकी जानकारी मिलती है। लोहार मतलब जो लोहे के हथियार और औजार बनाएंगे, जिनके पास में वो स्किल होता है कि किस टेम्परेचर पर इसको गलाना है और इससे औजार बनाना है, इसको पीट पीट के, तो वो जो स्किल होता है ना, वो स्किल वाले क्या कहलाएंगे, लोहार कहलाएंगे। धातुकार जो धातु की अन्य वस्तुएं बनाते हैं, ठीक है। तांबे से उनका परिचय वैदिक काल के आरंभ से ही था, पता ही है ना, तांबा तो पहले ही यूज स्टार्ट हो चुका है। कब से, नियोलिथिक टाइम पीरियड से, नवपाषाण काल के बाद ही तो तांबा इंट्रोड्यूस्ड हुआ था ना, तो तांबे का प्रयोग तब से ही चलेगा। तो तांबे का परिचय उन्हें पहले से ही था अर्ली वैदिक टाइम पीरियड से। इसी वजह से तांबे के बहुत सारे औजार के जखीरे हमें मिलते हैं उत्तर प्रदेश और बिहार में। और ये दिखाता है कि यहाँ पर कोई ऐसे स्पेशल स्पेशलाइजेशन वाले व्यक्ति होंगे, स्पेशल स्किल वाले व्यक्ति होंगे, जिन्हें बोल रहे हैं क्या, लोहार, धातुकार, ये लोग जो है ना वो क्या करते होंगे, धातुओं के औजार बनाते रहे होंगे। तभी इतने बड़े लेवल पर हमें धातु के औजार मिलते हैं यूपी बिहार वाले क्षेत्र में। ओके, लेकिन ज्यादातर अभी भी पुराना ही जो मेटल है तांबा वही चल रहा है, लोहा मिल तो गया है, बड़े लेवल पर उसका प्रयोग हमें अभी भी होते हुए नहीं दिखाई दिया है। ठीक है, चलो, बुनाई केवल स्त्रियां करती थी। हमें पता लगता है कि बुनाई जो है वो भी किया जा रहा है, लेकिन ये स्पेसिफिक ऐसा बोल सकते हैं कार्य था जो पता लगता है early Vedic time sorry later Vedic time period में महिलाओं के द्वारा किया जाता था, लेकिन बड़े पैमाने पर होता था। चमड़े, मिट्टी और लकड़ी के शिल्पों में भारी प्रगति हुई, यानी कि धीरे धीरे लोग जो है ना वो अदर एक्टिविटी में इन्वॉल्व हो रहे हैं। नगर तो हालांकि नहीं बन पाता है लेटर वैदिक टाइम पीरियड में, लेकिन नगर बनने के लिए जो बेस होता है ना, जो फाउंडेशन होता है, वो रखना चालू हो जाएगा। आप देख सकते हो अलग अलग शिल्प कलाओं में लोग जो है अब इन्वॉल्व हो रहे हैं। उत्तर वैदिक काल में लाल मृदभांड सबसे अधिक प्रचलित है। बोला लेटर वैदिक टाइम पीरियड में अलग अलग मृदभांड है, चित्र धूसर या अन्य, लेकिन जो सबसे फेमस है वो हमें लाल मिट्टी के बर्तन दिखाई देते हैं। खेती और विविध शिल्पों की बदौलत अब उत्तर वैदिक काल के लोग स्थायी जीवन अपनाने में समर्थ हो गए थे। स्थायी जीवन का मतलब होता है एक जगह पे परमानेंट सेटल हो जाना। अब बोलोगे क्या अर्ली वैदिक टाइम पीरियड के लोग सेटल नहीं थे? थे वो भी सेटल, लेकिन वो कैसे सेटल थे थोड़ा सा समझिएगा। अब अर्ली वैदिक टाइम पीरियड के लोग पशुपालक थे, पशुओं को लेकर वो चरवाहे के रूप में रहते थे। एक जगह पर है, लंबे समय तक है, वहां पर जो भी है चारा खत्म हो गया, ठीक है, पशुओं को एक जगह पे लंबे समय तक रहो या फिर सीजन में चेंज हुआ तो फिर वो लोग को वो जगह छोड़नी पड़ती थी, दूसरी जगह पर जाते थे अपने जानवरों को लेकर। जैसे आज भी आपने देखे होंगे ना, भारत के बहुत सारे ऐसे क्षेत्र हैं, स्पेशली मैं बात करूंगी कश्मीर वगैरह वाले रीजन, राजस्थान में आपको बहुत सारे ऐसे ट्राइबल ग्रुप्स मिल जाते हैं जो लोग पशुपालक के रूप में एक जगह से दूसरी जगह सीजन टू सीजन मूव करते हैं, ठीक है, और जहां रहते हैं वहां पे समय के हिसाब से अपने तंबू वगैरह लगा लेते हैं, कुछ समय रुकते हैं, कुछ दिन कुछ महीने, फिर दूसरी जगह चले जाते हैं, क्योंकि इनके पास जानवर होते हैं, जहां जब तक इन्हें प्राकृतिक संसाधन मिलता है वहां पर रहेंगे, अदरवाइज इन्हें मूव करना पड़ जाता है, ठीक है। अब लेटर वैदिक टाइम पीरियड में जानवर वाला तो ऑक्यूपेशन था नहीं, ये लोग खेती करते थे और आ भी गए थे ऐसी जगह जहाँ की मृदा उपजाऊ, जहाँ पे अच्छा खासा वर्षा का पानी, नदियों का संगम है, गंगा यमुना दोआब, तो इनके पास में एग्रीकल्चर की सारी फैसिलिटी उपलब्ध थी। तो ये लोग अब खेतीहर बन जाएंगे। अब खेतीहर बनने का मतलब है कि हर साल वहीं तो खेती करनी है, तो एक तो ये सेटलमेंट आया, ठीक है, और दूसरा हमें पता लगता है कि इनके इनके जो आ, बाकी लोग हैं, फॉर एग्जांपल यहाँ पर एक कबीला है, इसी कबीले के जो बाकी लोग हैं वो अदर एक्टिविटी में लग रहे हैं, कोई कुम्हार के रूप में काम कर रहा है, कोई धातुकार के रूप में काम कर रहा है, कोई लोहार के रूप में, कोई बुनाई कर रहा है। तो एक ही कबीले में कई सारी एक्टिविटी होने की वजह से इन्हें इधर उधर घूमना भी नहीं पड़ रहा है, वहीं पर इनकी सारी उपभोग की वस्तुएं भी इन्हें मिल जा रही हैं, क्योंकि इनकी अर्थव्यवस्था अब कृषि आधारित हो गई है। और हमें पता लगता है कि नए नए शिल्पों का जो है यहाँ पर प्रयोग चालू हो रहा है, नए नए शिल्पकार हमें दिखाई देते हैं। इसका सिंपल सा मतलब हमें क्या समझ में आता है कि अब ये परमानेंट सेटल सेटल होंगे, क्योंकि इनको सारी चीज़ें एक ही जगह पर सुव्यवस्थित रूप से मिल रही हैं और इसने इनके स्थायी जीवन को बसाने में बहुत ज़्यादा सहायता की। ओके, सभी के समझ में आ गया? चलो आगे बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट, लोग कच्ची ईंटों के और लकड़ी से बने हुए घरों में रहते थे। तो देखो बेसिकली इस तरह का घर था, इसीलिए इसे ग्रामीण समाज बोल रहे हैं। और मैंने आपको इंडस वैली सिविलाइजेशन के घर दिखाए थे, देखा था आपने कितना सुंदर आर्किटेक्चर था, प्रॉपर प्लान्ड मैनर में नगर बसाए गए थे। पकी हुई ईंटों का प्रयोग करना, सड़कें कैसे 90 डिग्री के एंगल पे कट करेंगे एक दूसरे को, नालियों का प्रयोग, वैसा कुछ आपको यहाँ पर नहीं दिखाई देगा। दूर दूर आपको घर दिखाई देते थे और ये घर जो है वो कच्ची ईंट, मिट्टी, घास फूस इनसे मिलकर बने होते थे, ठीक है। ये कृषि और स्थिर निवासी थे, यानी कि एग्री फार्मर थे ये लोग और एक जगह पर रहते थे वे, लेकिन फिर भी वे इतना अन्न नहीं उपजा पाते कि खेती से भिन्न व्यवसाय में लगे लोगों की आवश्यकताओं को पूरा कर सके। अतः किसान नगरों के उदय में हाथ नहीं बटा सके। देखिए, मैं आपको बार बार एक चीज बोलती हूँ और पहले भी मैंने बोला था कि जब भी आप सोचोगे ना कि कोई ग्रामीण समाज नगर में बदल जाए तो उसके बदलने में आ, उसके प्रोडक्शन का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। जब तक प्रोडक्टिविटी बढ़कर नहीं आएगी, फॉर एग्जाम्पल दस लोग हैं, इतना ही अनाज पैदा कर रहे हैं कि दस ही लोग खा पा रहे हैं, तो इसमें क्या होगा, नगरीय स्ट्रक्चर बनेगा क्या? नहीं बन पाएगा, ठीक है, क्योंकि दस के दस लोग इन्वॉल्व है अपने जीवन यापन में, भोजन जैसे तैसे मिल जाए यही बहुत ज़्यादा है। अब ऐसा होता है कि पांच ही लोग दस लोगों का अनाज पैदा कर दें, तो ऐसी सिचुएशन में पांच लोग पूरी तरह से फ्री हैं और यहाँ से ये अनाज इनके पास जाएगा, ये दूसरे एक्टिविटी में लगेंगे बड़े लेवल पर, और उसके बाद से क्या होता है, यहाँ पर नगरीय ढांचा डेवलप होता है, यानी अलग-अलग फंक्शंस जो है वो लोग प्ले करने लग जाएंगे, क्योंकि अभी तक एग्रीकल्चर सरप्लस में नहीं है। आप देख रहे हो कि लोहे के ये फाल का प्रयोग नहीं कर रहे हैं, जानवरों की बहुत ज़्यादा बलि चढ़ाई जा रही है, इस वजह से प्रोडक्टिविटी नहीं बढ़ी है, प्रोडक्शन बढ़ा है, यानी पहले पांच लोग खेती करते थे, अब जमीन बढ़ गई तो दस लोग खेती कर रहे हैं, तो अनाज तो बढ़ गया उपजना, लेकिन अनाज तो इतना ही उपज रहा है ना जितने दस लोग खा पाए। तो ये बोल रहे हैं कि इतना अन्न नहीं उपजा पा रहे थे कि ये चेंज कर दे अपने समाज को, ये रूरल से अर्बन में कन्वर्ट हो जाए या फिर नगरों के उदय में ये सहायता कर सके। तो भले ऑक्यूपेशन चेंज हुआ, भले हमें कुछ और चेंजेस दिखाई दे रहे हैं शिल्प के बेसिस पर, लेकिन उसके बावजूद एक बहुत बड़ा चेंज नहीं आया, अर्बन सिविलाइजेशन में कन्वर्ट ये नहीं हो पाए, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं। राजनीतिक ढांचा क्या था, अब थोड़ा सा पॉलिटिकल स्ट्रक्चर को अच्छे से समझिएगा और समझते हुए आप पैरेलल कंपेयर करिएगा अर्ली वैदिक टाइम पीरियड के लोग से। ये जो अर्ली वैदिक टाइम पीरियड के यहाँ पर हमें लोग दिखाई देते हैं ना, हमें पता लगता है क्या कि इनका राजनीतिक संगठन क्या था। मैंने आपको बताया था कि ये चरवाहे के रूप में थे, इन्हीं चरवाहों में पचास सौ लोगों का कबीला हुआ करता था और इन्हीं कबीलों में पता लगता था एक राजा जो बाकी जैसा ही था, बस जरूरत के वक्त जो है वो राजा बन जाता था। तो वहाँ का राजनीतिक संगठन कोई ऐसा नहीं था कि कोई राजमहल है, कोई राजमुकुट है, प्रॉपर राजा राजा बन के बैठा हुआ है, नहीं, राजा भी जाके पशु को पालेगा, अपना काम करेगा, लेकिन जरूरत के वक्त वो राजा का रोल प्ले करता था। कोई उसके पास परमानेंट स्टैंडिंग आर्मी नहीं थी, मतलब कोई स्थायी सेना नहीं थी, कोई स्थायी राजनीतिक व्यवस्था नहीं थी, बस इतना एक मिलजुल के ढांचा विकसित किया था कि एक राजा होगा, उसको राजन कहा जाएगा, उस राजा की हेल्प करने के लिए कुछ पुरोहित होते थे जो समय पड़ने पर उसको, उसकी हेल्प करते थे और सेनानी होते थे। जब समय आता था तब ये लोग जाके युद्ध लड़ लेते थे, लेकिन कोई प्रॉपर पद बनाकर उस पर परमानेंट बैठना और उसकी योजना बनाना ऐसा नहीं होता था। आवश्यकता पड़ने पर ये करते थे। लेटो वैदिक टाइम पीरियड की राजनीतिक व्यवस्था के बारे में पढ़ते हैं कि यहाँ पर क्या कोई राजनीतिक व्यवस्था में चेंजेस आए, कोई नया ढांचा हमें हमें दिखाई देता है। तो बोल रहा है कि उत्तर वैदिक काल में ऋग्वैदिक सभा समितियों के दिन लद गए थे। सबसे पहले तो हमें ये चेंज दिखाई दिया कि अर्ली वैदिक टाइम पीरियड जो ये वाला समय था ना, इस समय में राजा नाम नाम का राजा था, सारी पावर कबीले के पास होती थी, ठीक है। राजा नाम नाम का राजा था, इसकी मदद करते थे पुरोहित और सेनानी, लेकिन ये तभी काम आता था जब वॉर वगैरह लड़ते थे। बाकी टाइम पीरियड पर क्या करना है, कबीले को किधर जाना है, कहाँ रहना है, कोई भी डिसीजन जो लेने होते थे वो डिसीजन कौन लेता था? इसी कबीले की असेंबलीज बनाई जाती थी, सभाएँ बनाई जाती थी, जिन्हें अलग-अलग नाम से जाना जाता था, सभा, समिति, विदत, गढ़। और मैंने प्रीवियस लेक्चर में क्वेश्चन भी पूछा था, काफी सारे स्टूडेंट ने आंसर दिया, तो बस आंसर जरूर दिया करिए। तो सभा, समिति, विदत, गढ़, ये जो असेंबलीज थी ये क्या थी? लोगों से मिलकर बनी हुई थी कबीले के, और बेसिकली यही लोग डिसीजन लिया करती थी। लेकिन लेटर वैदिक टाइम पीरियड का पॉलिटिकल सिस्टम इस लेवल पर चेंज हुआ कि अब राजा कबीले का राजा नहीं, अब राजा एक जमीन का राजा अपने आप को बोलेगा। जैसे कुरुक्षेत्र जो एक क्षेत्र है वहां पर जाके बसे, तो राजा बोलेगा कि अब मैं इस कुरुक्षेत्र क्षेत्र का राजा हूं, ठीक है। कबीले के लोग इधर उधर घूम जाए कोई फर्क नहीं पड़ता, वो उस टेरिटरी का किंग है। तो जब वो टेरिटरी का किंग बनेगा, जब वो जमीन का राजा बन जाएगा कि ये मेरा क्षेत्र है, तो अब उससे इन आम लोगों से ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। लोग इधर उधर भी मूव हो गए कोई फर्क नहीं। पहले क्या था, कबीला अगर इसको त्याग दे, इसको त्याग दे तो ये तो अकेले बंजारा जैसे खड़े रहेगा, इसका कोई वैल्यू ही नहीं है। लेकिन अब वैल्यू है क्योंकि ये टेरिटरी का किंग है, तो कबीला इसे त्याग देगा तो भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि ये उस क्षेत्र से संबंध रख रहा है। तो अब हमें यहाँ पे पता लगेगा कि राजा की शक्ति बढ़ेगी, और जब राजा की शक्ति बढ़ेगी तो क्या हो जाएगा, सेंट्रलाइजेशन आएगा, यानी शक्तियों का केंद्रीकरण चालू होगा। अभी तक क्या हो रहा था, पावर का डिसेंट्रलाइजेशन था, यानी सारी की सारी शक्ति ग्राउंड लेवल पर आम लोगों के पास थी। सभा, समिति, विदत, गढ़, ये लोग डिसीजन लेते थे, किंग जो है वो नाम नाम का होता था। अब जस्ट ऑपोजिट हो जाएगा, पावर जो है वो सेंट्रलाइज्ड हो जाएगी। कैसे? आम लोगों से सारी की सारी शक्ति किंग के पास यानी कि राजा के पास चली जाएगी। राजा जो है वो डिसीजन मेकर हो जाएगा, और इसमें उसके पद की जो शक्ति है उसको बढ़ाने में कौन मदद करेगा, पुरोहित मदद करेगा। तो पुरोहित अब लेटर वैदिक टाइम पीरियड में बड़े-बड़े यज्ञ करवाएंगे, बड़े-बड़े हवन करवाएंगे, और वो बोलेगा कि इस हवन को अगर किसी राजा ने करा लिया तो उनके पास इतनी ज्यादा शक्ति आ जाती है, वो इतने बलवान माने जाते हैं। तो ग्राउंड लेवल पर जो लोग हैं उनको आश्वस्त करने के लिए कि ये बहुत पावरफुल है, इसमें राजा की मदद किसने की, पुरोहित ने की। तो दो चीजें दिखाई देती है, एक तो ये कि जमीन का महत्व बढ़ा, जमीन का महत्व बढ़ते ही राजा जमीन का राजा बन गया, तो भाई कबीले के जो आम लोग हैं उनसे शक्ति छीनने लगी। दूसरा, पुरोहित ने इसके महत्व को बढ़ाने में अलग-अलग यज्ञ हवन करा के बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया। तो यहाँ पर यही बता रहा है कि लेटर वैदिक टाइम पीरियड में एक बहुत बड़ा चेंज आया कि जो सभा समिति थी ना, ये निपट गए, सभा और समितियों के दिन लद गए और उनकी जगह पर राजकीय प्रभाव जो थे, राजा पुरोहित, इन्होंने महत्व जो है वो हासिल कर ली। ठीक है, अब सभा समिति नाम नाम की रह गई थी, उनका कोई डिसीजन में खास रोल नहीं था। ओके, नेक्स्ट, सभा और समिति अपनी जगह जीती तो नहीं, मतलब सभा समिति जैसी असेंबलीज थी लेकिन वो ना बराबर थी, उनका वो जो पावर था, वो जो रोल था, वो खत्म हो गया। ठीक है, पर उनमें राजाओं और अभिजातियों का बोलबाला हो गया। उस असेंबली का नाम नाम का था काम, एक्चुअली जो राजा बोल रहे हैं, जो अभिजात्य वर्ग बोल रहे हैं, वही डिसीजन लिया जा रहा है। इतना ही नहीं, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि जो विमेन्स हैं इनकी situation early Vedic time period तक तो अच्छे से राइज होते हुए ऊपर जाते हुए दिखाई देती है, लेकिन लेटर वैदिक टाइम पीरियड से एकदम से डाउनफॉल हमें दिखता है। तो ये जो उत्तर वैदिक काल है, यहाँ पे स्त्रियों की स्थिति खराब होगी, यहाँ से थोड़ी थोड़ी खराब होनी चालू थी। इस खराब का मतलब ये मत समझ लेना कि दयनीय स्थिति हो गई, दयनीय स्थिति तो हमें दिखाई देगी जब ब्रिटिश टाइम पीरियड में देखेंगे उसके बारे में। तो यहाँ पर स्थिति दयनीय नहीं थी, लेकिन धीरे धीरे थोड़ा सा स्त्रियों की स्थिति में गिरावट चालू हुई। कैसे? उसका सबसे पहला रोल यहीं पे दिखाई देता है कि सभा जिसमें स्त्रियां भाग ले सकती थी, बोल सकती थी, अब सभा से पहली पहली बार स्त्रियों को अंदर किया गया कि इस असेंबली में अब कोई भी विमेन का पार्टिसिपेशन नहीं होगा, वो कोई डिस्कशन में पार्ट नहीं ले सकती। तो सभा समिति का खुद का तो शक्ति जा ही रहा है, उस सभा समिति में जो एक महिलाएं थी उनको भी क्या कर दिया गया, हटा दिया गया, सॉरी सभा से। विदत जो है उसको पूरा ही निपटा दिया, खत्म कर दिया गया, विदत की कोई आवश्यकता नहीं है। तो अगर यहाँ का पॉलिटिकल स्ट्रक्चर देखें लेटर वैदिक टाइम पीरियड का, क्योंकि राजा पहले कबीले का राजा था, अब राजा जमीन का राजा है, तो पावर जो है वो सेंट्रलाइज्ड होगी। सेंट्रलाइज्ड पावर का मतलब है जो असेंबलीज ग्राउंड लेवल पर काम करी उनकी स्थिति खराब होगी, सभा समिति चलेंगी लेकिन नाम नाम की पावर राजा की वहां रहेगी। विदत को खत्म कर दिया गया, महिलाओं की स्थिति खराब होनी चालू होगी, खराब मतलब थोड़ी सी कमजोर, कैसे सभा से महिलाओं को बाहर कर दिया गया। राज्यों का आकार वृद्धि से मुखिया या राजा अधिकाधिक शक्ति हो गया, शक्तिशाली हो गया। धीरे धीरे हमें पता लगता है कि राजा की पावर जो है वो बढ़ रही है और सत्ता धीरे धीरे जनजातीय से प्रादेशिक हो गई। यही मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले बोला कि पहले सत्ता कैसी थी, कबीले का राजा होता था। अब ये नहीं बोला जाएगा इस कबीले का राजा, अब क्षेत्र का राजा होगा। और जैसे जैसे क्षेत्रों का एक्सपांशन होगा, कोई भी कबीला जहां जाके बसा वहां का राजा जब अपना क्षेत्र फैलाएगा, जितना क्षेत्र फैलता गया राजा उतना ज्यादा सर्वशक्तिमान होता गया।
राजा या सरदार कबीलों पर शासन करते थे और प्रमुख कबीलों के नाम पर प्रदेशों का नाम पड़ा। अब राजा उस कबीले पे शासन कर रहा था और जहां जहां वो कबीला जा रहा था और जिस जिस क्षेत्र को अपने में मिला रहा था उस क्षेत्र का नाम उस कबीले के नाम पर पड़ा। फॉर एग्जाम्पल आपने अभी देखा कुरु, भरत और पुरु से मिलकर बना कुरु, और कुरु कबीला दिल्ली और आसपास के क्षेत्र में जहां बसा तो उस क्षेत्र का नाम किसके नाम पर पड़ा? उस कबीले के नाम पर पड़ा। क्या पड़ गया? कुरुक्षेत्र पड़ गया। समझ में आ रहा है? इसी तरह पांचाल आगे हमें दिखाई देते हैं। तो बेसिकली 600 ईसा पूर्व के आसपास आपको जितने भी जनपद दिखाई देते हैं जो आगे महाजनपद के रूप में कन्वर्ट होते हैं, तो ये जो जनपद महाजनपद हमें दिखते हैं इनके नाम किस पर पड़ रहे थे? कबीलों के नाम पर पड़ रहे थे। और उस कबीले का शासक कौन होता था? राजा हुआ करता था। राष्ट्र शब्द जिसका अर्थ प्रदेश या क्षेत्र होता था, पहले पहल इसी समय मिलने लगा। प्रीवियस जो हमारा लेक्चर था अर्ली वैदिक टाइम पीरियड का, वहां पर हमने कुल के बारे में जाना था, वहां हमने जन के बारे में जाना था, ठीक है। लेकिन वहां कहीं भी आपने राष्ट्र जैसा शब्द सुना था? नहीं सुना था। पहली बार राष्ट्र का कंसेप्ट कहां पर आता है? जैसे आज आप बोलते हो राष्ट्र, नेशन, तो आज तो हम पूरे एक हमारी जो देश के प्रति भावना है, एक पूरी हमारी यूनिटी है, उसके कंटेक्स्ट में यूज करते हैं। लेकिन लेटो वैदिक टाइम पीरियड में पहली बार इस शब्द का प्रयोग किया गया। लेकिन इस शब्द को आप उस शब्द से कंपेयर नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि यहाँ पर राष्ट्र शब्द का अर्थ किससे है? राजा के क्षेत्र या प्रदेश से होता था। और हो भी क्यों ना, राजा के लिए तो उसका कबीला का जो क्षेत्र है जहां पर वो रह रहा है, उसकी टेरिटरी है, वही उसका देश है, वही उसका प्रदेश है, वही उसका क्षेत्र है, वही उसका राष्ट्र है, ठीक है। तो उस समय वो नेशनलिज्म वाली फीलिंग तो कुछ थी नहीं, है ना। तो उस हिसाब से राष्ट्र का कंसेप्ट पहली बार यहां पर आया। और राष्ट्र एज अ इंडिविजुअल अगर हम बात करें किंग के लिए, राष्ट्र मतलब उसका क्षेत्र, और यहां पर राष्ट्र जो है वो एक बहुत छोटे से क्षेत्र को दिखाता था। उस समय कबीले के राजा का जो क्षेत्र होता था उस क्षेत्र को इंडिकेट करता था, क्योंकि उस समय नेशनलिज्म या फिर वो देश वाली भावना या वो स्ट्रक्चर हमें नहीं दिखता। आप समझ पा रहे हैं? क्लियर हो गया। तो राष्ट्र शब्द का प्रयोग हमें यहां से आते हुए मिलता है। चलो जी आगे बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट क्या बोल रहा है? राजा स्वेच्छा से दी गई भेंट को प्राप्त करता था। अब क्या इस समय जो राजनीतिक व्यवस्था आपने वो तो देख लिया कि राजा सर्वशक्तिमान हो गया है, उसकी मदद पुरोहित कर रहे हैं, सभा समिति कमजोर हो चुकी है, महिला महिलाओं को सभा से बाहर कर दिया गया है, ठीक है, ये सब हमने यहाँ पर डिस्कस करा। अब जानते हैं कि जो राजा है सर्वशक्तिमान हो रहा है, क्या वो इतना सर्वशक्तिमान हो गया है कि उसका अपना एक राजमहल है, उसकी अपनी स्थायी सेना है, उसका अपना एक कर प्रणाली है? तो नहीं, क्योंकि एग्रीकल्चर ही सरप्लस में नहीं है, कृषि अधिशेष है ही नहीं। तो जब कृषि अधिशेष नहीं है तो फिर काय का राजा, <laughs> मतलब राजा क्या क्या करेगा, लोगों से लेगा क्या, है ना। जो लोग बो रहे हैं यहाँ पर इसके क्षेत्र में, एक आदमी इतना ही अनाज बो रहा है कि उसका परिवार पल जाए, दूसरा आदमी भी इतना ही अनाज बो रहा है कि उसका परिवार पल जाए। तो अब राजा टैक्स कैसे इम्पोज कर सकता है? कर तो तभी लगाएगा ना जब ये अनाज एक व्यक्ति इतना बोए कि इससे दो फैमिलीज पल जाए, दो फैमिली पलेगी तो राजा बोलेगा कि आधी फैमिली का अनाज तुम मुझे दे दो, एज अ टैक्स पे कर दो मुझे अनाज, बदले में मैं तुम्हें सुरक्षा दे रहा हूं, है ना। लोग कोई अटैक करेंगे तो हम तुम्हें प्रोटेक्ट करेंगे, अकाल पड़ेगा तो हम तुम्हें अनाज देंगे, या कोई भी ऐसी व्यवस्था आती है तो हम तुम्हारी हेल्प करेंगे। तो हेल्प करने के बदले तो राजा तभी टैक्स लेगा ना जब लोगों के पास में सरप्लस में पैदावार हो। लेकिन कृषि अधिशेष है ही नहीं, प्रोडक्शन तो बढ़ रहा है, लेकिन जितने लोग जितनी ज़्यादा ज़मीन पे खेती कर रहे हैं उतना ज़्यादा उत्पादन बढ़ रहा है, उत्पादकता बढ़ नहीं रही है। तो इसी वजह से अब भी राजा राजा मांगने वाला ही राजा था, स्वेच्छा से दी गई भेंट प्राप्त करता था। जैसे अर्ली वैदिक टाइम पीरियड में बलि चल रहा था ना, स्वेच्छा से दी गई भेंट को बलि कहा जाता था, वॉलेंटरी टैक्स। वही सिस्टम हमें यहाँ पर भी दिखाई देता है कि राजा अभी भी क्या करता था, स्वेच्छा से दी गई भेंट प्राप्त करता था कि किसी साल आपका अनाज थोड़ा ज़्यादा हो गया तो ले जाकर पाँच किलो राजा को पकड़ा दिया, दूध दही घर में ज़्यादा वो पकड़ा दिया, जानवर ज़्यादा वो पकड़ा दिया। तो इस तरह से स्वेच्छा से दिए गए कर की ही व्यवस्था आगे चली। लेकिन फिर भी क्योंकि राजा शक्तिशाली हो रहा था तो वो उस बलि को भी धीरे धीरे फिक्स कर रहा था जो स्वेच्छा से दी जा रही थी कर। जैसे आप देने गए, आपके घर दूध ज़्यादा हो गया, दो किलो दूध देने गए, तो वो बोलेगा कि देखो मैं चाहता हूँ कि अब तुम कोशिश करो कि हर बारी ये दो किलो दूध दे जाओ। तो जो वो स्वेच्छा से दिया गया था वो धीरे धीरे उस पर बाध्यकारी किए जाने की प्रक्रिया चालू होगी। लेकिन आगे इसे राजा ने अपना अधिकार बना लिया कि देखो तुम अभी दे गए हो दो किलो दूध या तुम इतना गेहूं दे गए हो, लेकिन मैं आप लोग को इतनी सर्विस दे रहा हूं तो आपको हमेशा कोशिश करनी चाहिए आप ये करें। तो धीरे धीरे इम्पोज कर दिया जाएगा कि आप इसे दिया करिए, थोड़ा फोर्सफुली चीजें चालू होंगी, लेकिन फिर भी प्रॉपर टैक्सेशन सिस्टम नहीं आएगा या कोई अधिकारी नहीं होगा कि जाके लोगों के घर से दूध दही और गेहूं वसूल करके लाए, क्योंकि टैक्स में तो यही पे कर सकते हैं ना। अभी तक करेंसी तो आई नहीं है कि पैसा मांगा जाएगा, बार्टर सिस्टम पे ही बेस्ड है चीजें, ठीक है। राजा का पद भी अनुवांशिक हो गया, धीरे धीरे ये अपने पद को अनुवांशिक कर, अनुवांशिक करेंगे। अनुवांशिक का मतलब है कि बेटा पुत्र ऐसा वाला जो है सिस्टम चलने लगेगा। और कर्मकांड के विधानों से राजा और भी प्रभावशाली बना दिया गया। एक तो जो टेरिटरी का किंग हुआ उसने राजा की शक्ति बढ़ा दी, दूसरा पुरोहित बैठे हुए पुरोहित कराएंगे अलग अलग युद्ध, सॉरी यज्ञ, अश्वमेध यज्ञ, राजसूय यज्ञ, वाजपेयी यज्ञ, और इन सारे यज्ञों के माध्यम से वो क्या बोलेंगे, राजा हो गया क्या, बहुत पावरफुल हो गया है, और लोगों को उसकी सुप्रीमेसी माननी पड़ रही थी। उनके द्वारा राजसूय, अश्वमेध, वाजपेयी इस तरह के यज्ञ करा के बेसिकली जैसे अश्वमेध यज्ञ के बारे में आपने सुना होगा किसमें, आ, हमारा जो एक एपिक है रामायण महाकाव्य है ना, रामायण के जो अंतिम चरण है वहां पर हम देखते हैं कि किस तरह से राम जी जो है वो उनका घोड़ा जो है वो फ्री छोड़ दिया जाता था। अश्वमेध यज्ञ का कंसेप्ट यही होता था कि राजा के घोड़े को इस तरह से सजा धजा के छोड़ दिया जाता था और राजा की टेरिटरी के बाहर जिस जिस क्षेत्र में राजा की शक्ति की जांच इससे होती थी कि कोई राजा कितना पावरफुल है, अगर आपका घोड़ा दूसरे के क्षेत्र में जा रहा है और वो राजा आपके घोड़े को रोके नहीं, यानी वो आपको अपने से ज़्यादा शक्तिशाली मानता है, ओके, और वो आपसे युद्ध नहीं करेगा, एक तरह से वो आपकी अधीनता स्वीकार कर रहा है, क्षेत्र उसी का रहेगा लेकिन फिर भी वो आपकी अधीनता स्वीकार कर रहा है, ठीक है। और अगर किसी और की टेरिटरी में जाने पर आपके घोड़े को रोक लिया गया तो इसका मतलब है वो आपको चैलेंज कर रहा है और फिर इसको उसके साथ में वॉर लड़ना होता था, अपने घोड़े को छुड़ाकर लाना होता था। और उसके बाद से अगर राजा जीतता था तो फिर एक यज्ञ कंडक्ट कराया जाता था जिनमें बाकी सभी टेरिटरी के जो किंग होते थे वो गिफ्ट वगैरह लेकर आते थे, उसे बोला जाता था अश्वमेध यज्ञ। इसी तरह राजसूय वाजपेयी यज्ञ बेसिकली कंडक्ट कराया जाता था अपनी पावर को दिखाने के लिए। राजा अपने रिश्तेदारों के साथ में जो भी उनके होते थे चाचा मामा काका रथ दौड़ करते थे, जीतते सब में राजा ही थे, ठीक है। तो इस तरीके का कंसेप्ट था और इन सब के बाद से हवन कराया जाता था, तो वही उसके उसे बोलते थे अश्वमेध यज्ञ, राजसूय यज्ञ, वाजपेयी यज्ञ। तो इस तरह के बड़े बड़े यज्ञों को कराकर पुरोहितों ने और शक्ति में वृद्धि कर दी किसके, राजा के। इस काल में कर और नजराना का संग्रह प्रचलित हो गया था जो कि संग्रहित नामक अधिकारी द्वारा लिया जाता था। ऐसे हमें लास्ट में एविडेंसेस मिलते हैं, कोई प्रॉपर टैक्सेशन सिस्टम नहीं था, ये मैं बार बार बोलूंगी, इसे याद रखना है। लेकिन हाँ, कर नजराना का संग्रह थोड़ा थोड़ा जो मैं बोल रही हूँ ना प्रचलित हो रहा है और उसमें हमें एक टर्म दिखाई देता है संग्रहित। ये जो व्यक्ति है ना, इस नाम से ही पता लग रहा है कि ये संग्रह करने वाला है, तो कुछ ऐसा एक पद बनाया जा रहा था या दिख रहा था हमें, ठीक है। बड़े बड़े यज्ञों के अवसर पर राजा भारी मात्रा में दान और उपहार बांटता था, क्योंकि राजा पावरफुल हो रहा है तो राजा क्या करेगा, जब हवन होता था, जब यज्ञ होता था, बहुत सारे यहाँ पे दान दक्षिणा दिया जाता था। राजा अपने कृत्य संपादन में पुरोहित, सेनापति, पटरानी, उच्च कोटि के अधिकारियों की सहायता लेता था, ठीक है। कार्य कृत्य संपादन का मतलब है कि डे टू डे जो वर्क होता था राजा का, चाहे वॉर से रिलेटेड या अदर, वो इन लोगों की सहायता से काम करता था। वही पुराना, पहले भी पुरोहित थे, अब भी पुरोहित, पहले भी सेनापति, अब भी सेनापति, लेकिन अब इनकी शक्तियों में वृद्धि हो जाएगी। ना केवल राजा बल्कि पुरोहित भी अब थोड़े पावरफुल होंगे, सेनानी भी अब थोड़े पावरफुल होंगे। और पिछले ही सेशन में मैंने आपको बताया था कि पुरोहित सेनानी इसलिए पावरफुल हो रहे थे धीरे धीरे, क्षत्रिय या फिर ब्राह्मण। उसका रीजन क्या था कि जब भी वॉर होता था उसके हिस्से का ज्यादा पार्ट इन लोगों को मिलता था, तो कंपेरेटिवली ये धीरे धीरे पावरफुल होते जाएंगे। निचले स्तर पर प्रशासन का भार संभवतः ग्राम सभाओं पर रहता था, जो गांव की गांव स्तर पर जो हमें सभाएं दिखाई देती है वो मैनेज करती थी, जिन पर कुलों के प्रधान का नियंत्रण रहता था। जो कुल, कुल मतलब परिवार, उनके जो मुखिया होते थे उन्हीं का नियंत्रण होता था ग्राम सभाओं में, और वो लोग मिलकर लोकल लेवल पे ग्रामीण स्तर पर चीजों को मैनेज किया करते थे। राजा की कोई स्थायी सेना नहीं थी। भाई स्थायी सेना कहाँ से आ जाएगी? स्थायी सेना तो तभी आएगी ना जब आप, आप किसी पचास लोग को बोलो कि अब तुमको परमानेंट जो मेरे दरबार में खड़े रहना है, तो पचास लोग बोलेंगे जी मेरा बेटा बच्चा और बहू माँ पिता सब घर पे ही हैं, तो वो लोग वेट कर रहे हैं कि मैं कुछ कमा के ले जाऊं तो उन्हें खिलाऊं, तो मैं आपके दरबार में परमानेंट खड़ा हो जाता हूं, बदले में मुझे चाहिए ना कुछ अनाज ले जाने के लिए शाम को। तो अब राजा कब अनाज देता? जब प्रॉपर टैक्सेशन सिस्टम होता, कहीं से आम लोग उसे अनाज देते कि राजा जी आप मेरी रक्षा करिए, मैं आपको डेली पाँच किलो अनाज दूंगा, फिर राजा ये सेना को देता और ये परमानेंट काम करते। लेकिन जब टैक्सेशन सिस्टम ही प्रॉपर डेवलप नहीं हुआ है तो स्थायी सेना आप कैसे रखोगे? आपके पास सैलरी में देने के लिए क्या है? ना पैसा है ना अनाज है, तो आप क्या दोगे? तो इसी वजह से यहाँ पर स्थायी सेना अभी हमें नहीं दिखाई देती है। I hope यहाँ तक सभी स्टूडेंट्स को क्लियर हो गया होगा। किसी को डाउट है तो कमेंट सेक्शन में बताइए। यहाँ तक डन है भाई, सबको क्लियर है? अब बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट है हमारा सामाजिक संगठन। अब सामाजिक संगठन का क्या कंसेप्ट है थोड़ा सा जानेंगे। उत्तर वैदिक काल का समाज हमें चार वर्णों में विभक्त दिखाई देता है। जैसे कि अर्ली वैदिक टाइम पीरियड में ही मैंने आपको बताया था कि वर्ण व्यवस्था आ चुकी है पूर्व वैदिक काल में ही, लेकिन अर्ली वैदिक टाइम पीरियड में जो वर्ण वाला कंसेप्ट है, पहली बार वर्ण शब्द का प्रयोग रंग के लिए किया गया था, कलर के लिए किया गया था, गौर वर्ण, श्याम वर्ण, काला और गोरा, इस भेद को बताने के लिए। लेकिन थोड़े समय के बाद अर्ली वैदिक टाइम पीरियड में वर्ण जो सिस्टम है वो किसके लिए यूज किया गया? समाज में जो अलग अलग कार्यों में लगा हुआ ग्रुप है उस बेसिस पे हमने वर्ण को इंट्रोड्यूस किया था पूर्व वैदिक काल में, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और लेटर जो है, लेटर टाइम पीरियड जो है अर्ली वैदिक का अंतिम जो चरण था वहां पर हमें शूद्र वाला कंसेप्ट दिखाई देता, तो ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र। लेकिन ये जो वर्ण व्यवस्था आई थी ऋग वैदिक काल में, वो वर्ण व्यवस्था पूरी तरह से किस पर बेस्ड थी? ऑक्यूपेशन बेस्ड थी। मैंने आपको पहले भी बताया था कि एक ही घर में एक व्यक्ति के चार बच्चे हैं, वो अलग-अलग वर्ण के हो सकते हैं, उनका काम क्या है उस आधार पर, ठीक है। लेकिन जो लेटर वैदिक टाइम पीरियड था, यहाँ पर हमें पता लगता है कि वर्ण व्यवस्था का स्वरूप बहुत ही जटिल हो गया। जटिल हो गया मतलब कि ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, ये कंसेप्ट तो आपको पहले ही पता लग गया। ब्राह्मण जो पुरोहित का काम करे या शिक्षा देने का काम करे, क्षत्रिय वॉर आपकी रक्षा का काम करे, वैश्य जो है शिल्प आदि कर्मों में लगा रहे, खेती वगैरह, शूद्र जो है बाकी तीनों वर्णों को जो अपनी सर्विस दे वो यहाँ पर शूद्र कहला रहा था। तो लेटर वैदिक टाइम पीरियड में ये जटिल क्यों हुआ? जटिल इसलिए हुआ कि अब ये कैसा कर दिया गया, जन्म आधारित कर दिया गया। तो अपना वर्चस्व स्थापित करने के लिए समाज के ऐसा ग्रुप जो ऑलरेडी जैसे ब्राह्मण है, अब वो ब्राह्मण का बच्चा जो है वो पुरोहित ना बने, वो पढ़ने में इतना अच्छा ना हो, ज्ञान ना दे पाए, पूजा पाठ ना कर पाए, तो वो क्या बन सकता था? क्षत्रिय बन सकता था, वैश्य भी बन सकता था, शूद्र भी बन सकता था, ठीक है। तो आ, उसकी स्थिति इधर उधर जा सकती थी। अब उस पर अपना वर्चस्व स्थापित करने के लिए, चाहे क्षत्रिय अपना वर्चस्व स्थापित करने के लिए, देखा आपने कैसे राजा ने अपना पद वंशानुगत कर लिया। तो अब क्या किया गया कि जो जो काम कर रहा है ना, उस वर्ण का वो व्यक्ति जिसको भी बर्थ करेगा, जिसको भी पैदा करेगा, वो भी उसी वर्ण का कहलाएगा। यानी अब ऑक्यूपेशन बेस्ड से हटाकर वर्ण व्यवस्था को किस पे कर दिया गया, जन्म आधारित कर दिया। और जन्म आधारित करते ही जटिल स्वरूप हो गया ना। अब शूद्र का बच्चा है, वो काबिल है, अब वो काबिल है तो वो पहले ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य कुछ भी बन सकता था, लेकिन अब उस पर बाध्यता हो गई क्योंकि तुम्हारा ये पितृ जो आपके पारिवारिक परंपरा ये है, तो आपको परंपरा वाइज उसको फॉलो करना पड़ेगा। ओके, तो ये जटिल स्वरूप हमें यहाँ पर दिखाई देने लगता है वर्ण व्यवस्था का। नेक्स्ट, यज्ञ का अनुष्ठान अत्यधिक बढ़ गया, जिससे ब्राह्मणों की शक्ति में अपार वृद्धि हुई। मैंने आपको बताया ही था कि किस तरह से बड़े बड़े यज्ञ जो है वो ब्राह्मण करा रहे हैं। तो एक तरह से राजा को डिफाइन या राजा को पावरफुल कौन बना रहा है? ब्राह्मण। पावन ब्राह्मण बोल रहे हैं कि देखो मैं ये यज्ञ करवाऊंगा, इससे आपकी शक्ति में वृद्धि होगी। तो राजा की शक्ति में वृद्धि करवा रहे हैं ब्राह्मण, और राजा जो है वो ब्राह्मण को क्या दे रहे हैं? प्रोटेक्शन दे रहे हैं ना, वो इनको वैल्यू दे रहे हैं, ये इनके जाके पैर छू रहे हैं, ये बोल रहे हैं कि भाई युद्ध जो होगा वो हम तभी जीतेंगे जब आप ये अनुष्ठान कराओगे। तो कहीं ना कहीं इनका पद जो है वो बढ़ रहा है। तो हमें पता लगता है कि यज्ञ का अनुष्ठान दिन पे दिन बढ़ रहा था और इससे ब्राह्मण की शक्ति में भी अपार वृद्धि होते हुए दिखाई देती है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट हमें क्या डिस्कस करना है कि ब्राह्मण लोग, सॉरी ओके नेक्स्ट हमें देखना है ब्राह्मण लोग अपने यजमानों के लिए और अपने लिए भी धार्मिक अनुष्ठान और यज्ञ करते थे और उसके बदले में राजा से अभयदान प्राप्त करते थे। यानी कि यहाँ पर यह बोल रहा है कि जो ब्राह्मण थे वो भी अपने स्टेटस को धीरे धीरे ऊंचा कर रहे हैं और स्टेटस को ऊंचा करने के लिए हमें पता लगता है उनके द्वारा जो उनके यजमान होते थे, जो भी उनके क्लाइंट होते थे जैसे राजा, उनके लिए बड़े बड़े धार्मिक अनुष्ठान करते थे। अब धार्मिक अनुष्ठान राजा क्यों करा रहे हैं? राजा को पुरोहित बता रहे हैं कि इस धार्मिक अनुष्ठान का इतना वैल्यू है, इतन, इस धार्मिक अनुष्ठान को कराने के बाद में इतनी ज्यादा शक्ति में वृद्धि हो जाती है, इस तरह की चीजें, या इन धार्मिक अनुष्ठानों को कराने के बाद से विजय प्राप्ति निश्चित हो जाती है, या इन धार्मिक अनुष्ठानों को कराने के बाद से क्षेत्र वृद्धि, मान सम्मान, धन वैभव, इसमें वृद्धि होती है। तो राजा ये सारी चीजें कराएंगे, बिल्कुल कराएंगे। हमें यही दिखाई देता है कि ब्राह्मण लोग अपने यजमानों के लिए बड़े बड़े धार्मिक अनुष्ठान और यज्ञ को कंडक्ट कराते थे और उसके बदले में राजा से क्या लेते थे? अभयदान लेते थे, मतलब बहुत ज्यादा ज्यादा उधर से दान इनके द्वारा लिया जाता था। नेक्स्ट, उत्तर वैदिक काल में, यानी वो जो later vedic period था उसमें इस बात पर बल दिया जाने लगा कि ब्राह्मणों और क्षत्रियों के बीच परस्पर सहयोग रहना चाहिए। हमें पता लगता है लेटर वैदिक टाइम पीरियड में कि जो ब्राह्मण्स हैं और जो क्षत्रिय हैं, इसके बीच में क्या होना चाहिए, परस्पर सहयोग बना रहना चाहिए। ये बात इन्हें समझ में आ गई थी ताकि ये दोनों जो वर्ग हैं ये समाज के शेष भाग पे प्रभुत्व बना सके। तो दोनों ने ही एक दूसरे को पैरेलली सपोर्ट किया, जहां क्षत्रिय की शक्ति या जो राजा महाराजा थे उनको, उनकी शक्ति को बढ़ाने में जो धार्मिक प्रभुत्व लिए हुए थे ब्राह्मण, उन्होंने सपोर्ट किया। वही ब्राह्मण को कौन सपोर्ट कर रहे थे, क्षत्रिय सपोर्ट कर रहे थे, अपने मान सम्मान वैभव इनको बढ़ाने के लिए इनका सहारा ले रहे थे। तो दोनों एक दूसरे को सपोर्ट कर रहे हैं। और ऐसा नहीं है कि क्षत्रिय ब्राह्मण से नहीं लड़ते थे, ब्राह्मण क्षत्रिय के बीच कोई लड़ाई झगड़ा या कुछ नहीं होता था, छोटे मोटे देखने को मिलते थे, लेकिन फिर भी कुल मिला के समाज में ये दो वर्ण जो है कहीं ना कहीं अपनी एक यूनिटी जो है वो प्रदर्शित करती थी। और यही रीजन था कि आगे चलकर ये समाज के दो शक्तिशाली वर्ग के रूप में हमें उभरते हुए दिखाई देंगे। बस प्रॉब्लम क्या था, प्रॉब्लम तब स्टार्ट होती है ना जब ये जन्म आधारित हो गया, यानी अर्ली वैदिक टाइम पीरियड में जब तक ये ऑक्यूपेशन बेस्ड था चलेगा, लेकिन अब ये कैसा हो गया, बाय बर्थ हो गया है, जन्म आधारित हो गया। तो बाय बर्थ होने की वजह से हमें ये चीजें दिखाई देती है कि सोसाइटी बहुत जटिल हो जाएगी। मतलब जो दूसरे वर्ण के लोग हैं उनके यहाँ पे जो भी बच्चे होंगे उन पर बाध्यता हो चुकी है कि उसी में आपको बंद कर रहना है, ठीक है। नेक्स्ट, राजाओं के परिजन होते हुए भी वैश्य जन सामान्य की कोटि में रखे गए। बोल रहे हैं कि जो राजा थे उनके परिजन होते हुए भी वैश्य जो लोग थे ना उनको आम लोगों में काउंट किया गया, ठीक है। मतलब राजाओं के बेसिकली संबंध जो है वो वैश्य से होते थे, लेकिन उसके बावजूद भी उनको वैसा ट्रीटमेंट नहीं मिलता है। ओके, हमें पता लगता है कि उन्हें उत्पादन संबंधी काम सौंपा गया, जैसे कृषि हो गया, पशुपालन हो गया, ये उनको दे दिया गया। यानी कि मेनली जो इकॉनमी है उसको कौन सपोर्ट करने वाले थे, वैश्य कैटेगरी या वैश्य वर्ण के लोग सपोर्ट करने वाले थे। यानी जितना भी इकॉनमी का सोर्स था वो क्या होगा, या तो एग्रीकल्चर होगा या एनिमल हस्बेंड्री। यहां पर हमें दिखाई देता है कि खेती और पशुपालन दोनों ही कौन कर रहे हैं, वैश्य। वैश्य को दे दिया जाएगा। इसका मतलब है वैश्य बहुत पावरफुल हो जाए, सॉरी वैश्य जो है वो मेन इकोनॉमी होल्डर हो जाएंगे, रीढ़ हो जाएंगे। यही पूरी इकोनॉमी का जो बेस है एग्रीकल्चर, एनिमल हस्बेंड्री, इसको मैनेज करने वाले थे। ओके, नेक्स्ट बोल रहा है उत्तर वैदिक काल में यानी लेटर वैदिक टाइम पीरियड में केवल वैश्य ही राजस्व चुकाते थे। हमें पता लगता है कि आगे चलकर वैश्य ही वो व्यक्ति थे जिनके द्वारा राजस्व चुकाया जाता था, क्योंकि भाई राजा क्या कर रहा है, प्रोटेक्टर का काम कर रहा है, ब्राह्मण क्या कर रहा है, पुरोहित का काम कर रहे हैं, टीचिंग का काम कर रहे हैं। तो इन दोनों, ये तो यहाँ से तो आपको खाना मिल नहीं रहा है, ठीक है, ये तो बल्कि ले रहे हैं अपनी सर्विस देने के बदले, ये तो सर्विस दे रहे हैं ना, आपकी रक्षा करना या फिर आपको पढ़ाना या फिर यज्ञ कराना। अब यहाँ पर जो मेन टैक्स पेयर होंगे वो कौन होंगे? तो मेन टैक्स पेयर हमें कौन दिखाई देते हैं? जिन पर पूरी इकोनॉमी बेस्ड होगी। और लेटर वैदिक टाइम पीरियड की इकोनॉमी पूरी तरह से किस पर बेस्ड थी? एग्रीकल्चर, ठीक है, और थोड़ा बहुत एनिमल हस्बेंड्री। और वो दोनों ही कौन कर रहे हैं? वैश्य वर्ण के लोग कर रहे हैं। अब वैश्य वर्ण के लोग कर रहे हैं यानी कि इन्हीं के द्वारा आगे चलकर रेवेन्यू दिया जाएगा। हालांकि लेटर वैदिक टाइम पीरियड में प्रॉपर टैक्सेशन सिस्टम डेवलप नहीं हुआ था, लेकिन फिर भी मेन आगे चल के टैक्स पेयर यही बनते हैं। आम कबायली लोगों को वश में लाकर उन्हें करदाता बनाने की प्रक्रिया लंबे समय तक चलती रही। अब हो क्या रहा था, पूरे के पूरे जो राजा के राज्य में जितनी भी जनसंख्या थी या फिर दूसरे क्षेत्रों के भी जो कबायली लोग थे, उनको धीरे धीरे इसी वर्ण में जगह दी जा रही थी, ताकि ये लोग क्या करें, उत्पादन का काम करें, या तो एग्रीकल्चर करें या एनिमल हस्बेंड्री करें, और वहां से ये टैक्स पेयर बने। और जितना ज्यादा लोग ये काम करेंगे उतना ज्यादा टैक्स मिलता जाएगा, और जितना ज्यादा मिलेगा उससे हमें यहाँ पर प्रॉफिट होता हुआ दिखाई देता है। राजा का राज्य फलेगा फूलेगा जितना टैक्स मिलेगा, है ना। चलो आगे बढ़ जाते हैं। ऊपर के तीन उच्च वर्णों और शूद्रों के बीच विभाजक रेखा देखने को मिलती है, ठीक है। अभी तक आपने जिन तीन वर्णों के बारे में पढ़ना पढ़ा वर्ण व्यवस्था में, चाहे हम बात करें ब्राह्मण्स की, चाहे हम बात करें क्षत्रिय की, चाहे हम बात करें वैश्य की, हमें पता लगता है कि ये जो तीनों वर्ण थे ना, इनकी स्थिति अच्छी थी। मतलब ये दोनों वर्ण तो प्रभुत्व संपन्न थे। ये वाले की अगर हम बात करें, ये प्रभुत्व था इनका समाज में, इस वर्ण की स्थिति भी कुल मिला के अच्छी थी। बस इस वर्ण की स्थिति वहां खराब हो जाती थी जहां स्टेटस की बात आती थी। ये टैक्स तो पे कर रहा था, पूरी इकोनॉमी को मैनेज तो कर रहा था, लेकिन फिर भी इसको इस लेवल का मान सम्मान नहीं मिलता था। और इसके दिमाग में क्वेश्चन आ रहा था कि जब मैं ही टैक्स पेयर हूं, मेरे से ही सिस्टम चल रहा है, तो फिर हमें वो लेवल का मान सम्मान क्यों नहीं मिल रहा है, इनसे नीचे क्यों रखा जा रहा है। लेकिन फिर भी इनकी स्थिति कंपेरेटिवली काफी ठीक थी। सबसे ज्यादा निराशाजनक हमें स्थिति किसकी दिखाई देती है? इस वर्ण की दिखाई देती है, जिसे आप क्या बोलते हैं बच्चों, शूद्र बोलते हैं। तो ये ध्यान रखना है कि जो शूद्र वर्ण है इनकी स्थिति बहुत ही दयनीय होती है। यहाँ पर यही बोल रहा है कि ऊपर के जो तीन वर्ण है, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, और जो चौथा वर्ण है शूद्र, इनके बीच में हमें प्रॉपर एक विभाजक रेखा दिखाई देने लग जाती है, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, शिल्पियों में हमें कौन-कौन दिखाई देता है? तो शिल्पियों में रथकार आदि जैसे कुछ वर्गों का ऊंचा स्थान था, ओके, और उन्हें यज्ञोपवीत पहनने का अधिकार प्राप्त था। इस प्रकार उत्तर वैदिक काल में भी वर्ण व्यवस्था अधिक प्रखर नहीं हुआ। अब बोल रहा है कि जो शिल्पी शिल्पी बेसिकली क्या होते थे कि जिनका काम होता था कोई भी क्राफ्ट रिलेटेड चीजें बनाना, कोई भी चीज बनाना, जैसे मिट्टी के बर्तन बना रहे हैं, कपड़े बना रहे हैं, खिलौने बना रहे हैं या अन्य वस्तुएं बना रहे हैं। तो बोल रहे हैं कि जो शिल्पी थी ना, इनको, इनका भी कुल मिलाकर ऊंचा स्थान था। स्पेशली अगर मैं बात करूं कौन से शिल्पी, जो लोग रथ बनाया करते थे, ठीक है, क्योंकि रथ का उस समय बहुत महत्व था वॉर के लिए, तो जो रथ बनाया करते थे ना, ऐसे शिल्पियों का स्थान थोड़ा सा ऊंचा होता था, ठीक है।
शिल्पी तो कोई भी होगा, चमड़े का काम करने वाला भी शिल्पी होगा और रथ बनाने वाला भी शिल्पी होगा, लेकिन क्योंकि ये चमड़े से चीजें बना रहा है तो इसे थोड़ा सा कैटेगरी वाइज लो माना जाएगा, और क्योंकि ये रथ बना रहा है इसे कैटेगरी वाइज थोड़ा सा सुपीरियर माना जाएगा। है तो दोनों ही शिल्पी कैटेगरी में। तो जो लेटर वैदिक टाइम पीरियड था, यहाँ पर हमें दिखाई दे रहा है कि जो भी ये बनाने वाले हैं ना, इनका कुल मिलाकर थोड़ा ऊंचा स्थान था। शिल्पी में भी सारे शिल्पी नहीं, कुछ स्पेसिफिक जैसे रथ वगैरह बनाने वाले, और इनको ये राइट था कि ये यज्ञोपवीत धारण कर सकते थे, वो जो धागा पहनते हैं, ठीक है। इस प्रकार हमें पता लगता है कि लेटर वैदिक टाइम पीरियड में वर्ण व्यवस्था इतना भी जटिल नहीं था, धीरे धीरे समाज में इसका जटिल से जटिल रूप, जटिलतम रूप हमें दिखाई देगा, ठीक है। परिवार के स्तर पर पिता का अधिकार बढ़ता गया। हमें पता लगता है कि धीरे धीरे society में जो फैमिली है उसमें जो मेल है, जो पिता है, फादर है, उनका महत्व दिन पे दिन और बढ़ता जाएगा, अधिकार और बढ़ता जाएगा, ये और पावरफुल होते जाएंगे और डोमिनेटिंग होते जाएंगे, तथा वह अपने पुत्र को उत्तराधिकार से वंचित कर सकता था। अब पिता इतना पावरफुल हो चुका था घर में एज अ मालिक कि अगर वो चाहे तो अपने पुत्र को परिवार से क्या कर सकता था, वंचित तक कर सकता था, ठीक है। नेक्स्ट, स्त्रियों का दर्जा सामान्यतः गिरा। अब विमेन्स की सिचुएशन, जैसा कि मैंने पहले भी बोला था कि ऋग वैदिक टाइम पीरियड तक तो काफी ठीक ठाक दिखाई देती है, लेटर वैदिक में एकदम से हमें डाउनफॉल दिखता है, एकदम से नीचे गिरते हुए दिखता है। तो स्त्री जितनी भी थी, महिलाएं थी, उनकी स्थिति दिन पे दिन गिरती गई। यद्यपि कुछ महिलाओं ने शास्त्रार्थों में भाग लिया एवं अपने पति के साथ राज्याभिषेक अनुष्ठानों में साथ रही। तो हमें यहाँ पर यह पता लगता है कि कुछ ऐसी महिलाएं भी हुई। अभी विमेन्स का स्टेटस गिर रहा है, कैसे गिर रहा है अब आपको सबको पता है, किसी को बताने की जरूरत नहीं है। हमने देखा कैसे सभा से महिलाओं को अंदर कर दिया गया, मतलब सब सभा से बाहर कर दिया गया, बेसिकली घर के अंदर कर दिया गया। तो महिलाओं की स्थिति धीरे धीरे गिर रही है, लेकिन फिर भी लेटर वैदिक टाइम पीरियड में हम ये नहीं बोल सकते कि महिलाओं की स्थिति एकदम गिर गई थी। अभी भी हमें बहुत सी ऐसी महिलाएं दिखती थी जो शास्त्रार्थों में भाग लिया करती थी, शास्त्रार्थ जो होते थे उसमें वो पार्टिसिपेट करती थी, अपने पति के साथ राज्याभिषेक अनुष्ठानों में भाग लेती थी, यानी ये जो यज्ञ हवन आहुति होती थी उसमें उनका पार्टिसिपेशन हमें दिखता था, ठीक है। उत्तर वैदिक काल में अब ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देखो, अगर कभी भी वर्ण व्यवस्था के बारे में पूछता है तो आपको ध्यान रखना है कि वर्ण व्यवस्था हमें कब दिखाई देती है। ये दिखाई देती है ऋग वैदिक काल में या अर्ली वैदिक टाइम पीरियड में। डन। अब आ जाते हैं उत्तर वैदिक काल में क्या था। तो उत्तर वैदिक काल में वर्ण व्यवस्था स्थापित नहीं हुई थी, स्थापित ऑलरेडी हो चुकी थी, बस परिवर्तन ये आता है कि ऋग वैदिक काल में वर्ण व्यवस्था कैसी थी, ये थी व्यवसाय पर आधारित, यानी ऑक्यूपेशन बेस्ड थी। और लेटर वैदिक टाइम पीरियड में वर्ण व्यवस्था कैसी हो जाती है, ये हो जाती है बाय बर्थ, यानी कि जन्म पर आधारित हो जाती है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर लेटर वैदिक टाइम पीरियड में कौन सी नई चीज इंट्रोड्यूस होती है, एक बहुत इंपॉर्टेंट सिस्टम है जिसे हम बोलते हैं गोत्र प्रथा।
आज आप इंडियन society में देखेंगे गोत्र, बहुत लोग देखते होंगे, स्पेशली हिंदू फैमिलीज में मैरिज के पहले ये मैच किया जाता है। गोत्र मतलब माना जाता है कि अगर आपका गोत्र मिल रहा है, लड़का लड़की का विवाह अगर होना है और उनका गोत्र मिल रहा है तो वो एक ही कुल के हैं, उनका कहीं ना कहीं कोई ना कोई जनरेशन में एक ही पितृ से निकलकर उनकी जनरेशन आगे बढ़ रही है, ठीक है। तो गोत्र का मतलब है कि एक ही परिवार संबंधी, तो जनरली एक गोत्र में शादी नहीं की जाती है, ठीक है। तो ये गोत्र सिस्टम जो आज हमें दिखाई देता है, एक्चुअली ये कब इसका ओरिजिन होता है? इसका ओरिजिन होता है लेटर वैदिक टाइम पीरियड या फिर उत्तर वैदिक काल में। उत्तर वैदिक काल में गोत्र प्रथा स्थापित हुई। इसका मूल अर्थ है गोष्ठ या वह स्थान जहां समूचे कुल का गोधन पाला जाता था। तो जैसे आपने देखा कि वर्ण व्यवस्था की शुरुआत कैसे हुई, अर्ली वैदिक टाइम पीरियड में पहले वर्ण किसके लिए यूज किया गया था? रंग के लिए यूज किया गया था, ठीक है, काले गोरे, ओके। बाद में इस वर्ण व्यवस्था को व्यवसाय से जोड़ के समाज को चार ग्रुप्स में डिवाइड कर दिया। बाद में इसी वर्ण व्यवस्था को बाय बर्थ करके बहुत जटिल बना दिया। तो एक्चुअल रूप कहाँ से कैसे मूव करके आया और समाज में वर्तमान में ये परिपक्व रूप दिखाई देता है, क्लियर हो गया। लेकिन इसी तरह गोत्र सिस्टम जो आज हम society में देखते हैं वो ओरिजिनली इस वजह से नहीं आया था। ओरिजिनली गोत्र जब लाया गया था, आपको पता है कि वैदिक टाइम पीरियड में गाय का बहुत महत्व था, ठीक है। तो ऑलमोस्ट सभी लोग गाय का पालन करते थे। तो यहाँ पर यही बोला है कि इनिशियली गोत्र, गो गाय से ही निकला हुआ शब्द है। गोत्र का मतलब मतलब ये हुआ करता था कि जहां पर समूचे कुल का गोधन पाला जाता था, मतलब पूरा के पूरे जितना कुल होता था, आ, परिवार होता था, उनकी गाय जिस जगह पर बांधी जाती थी उस स्थान के लिए हम इस शब्द का प्रयोग करते थे, गोत्र। ओके, समझ में आ गया। लेकिन बाद में इसका अर्थ एक ही मूल पुरुष से उत्पन्न लोगों का समुदाय हुआ। तो पहले गोत्र वर्ड इंडिकेट कर रहा था उस स्थान जहां पर पूरे कुल की गाय बांधी जा रही है। बाद में इसको गाय से किस पे, पूरे के पूरे खानदान पे ला दिया गया कि गोत्र का मतलब है कि एक ही मूल पुरुष होगा, एक ही व्यक्ति, उसके पांच बच्चे, पांच के फिर पांच पांच बच्चे, फिर पांच के पांच पांच बच्चे, इन सबका गोत्र एक, मतलब कि एक ही पिता से उत्पन्न हुए, एक ही मूल पुरुष से उत्पन्न होकर आगे चलते गए हैं। तो ऐसे लोगों के समुदाय को वर्तमान में एक गोत्र का कहा जाता है। और ये स्टैब्लिश कब हुआ था? लेटर वैदिक टाइम पीरियड में। इनिशियली इसको किस लिए यूज किया जाता था, वर्तमान में इसका क्या महत्व है, क्या मतलब है, आई थिंक यहां तक सभी के समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्या बोल रहे हैं यहाँ पर, वैदिकोत्तर काल के ग्रंथ से हमें चार आश्रम दिखाई देते हैं। यानी कि जो लेटर वैदिक टाइम पीरियड के जितने हमें ग्रंथ दिखाई देते हैं, आ, उसमें हमें एक और नई चीज समझ में आती है जिसको हम बोलते हैं आश्रम व्यवस्था। आश्रम व्यवस्था के बारे में आपको थोड़ा सा समझाऊं, ये भी लेटर वैदिक या उत्तर वैदिक काल की ही उपज थी। आश्रम व्यवस्था क्या है? बेसिकली ये बोलता है कि हमें अपने जीवन को चार चरणों में विभक्त करना चाहिए। मतलब आपका जो जीवन है ना, जीवन का एक पड़ाव होता है, आजकल थोड़ा सा डिस्टर्ब्ड है ये सारे पड़ाव, लेकिन बेसिकली आपके जीवन में आपकी उम्र, आपके शारीरिक ढांचे, आपके समझ, आपकी आ, क्या बोलते हैं एक्सपीरियंस, इन सब का एक महत्व होता है। आपकी बॉडी की जो एनर्जी है, ये सब चीजें जो हैं आपके जीवन के पड़ाव को निर्धारित करती हैं। फॉर एग्जाम्पल, जब आप बच्चे हैं तो आप बच्चे ही रहेंगे, आप बड़े तो बन नहीं जाएंगे। उस समय आपके जीवन का एक कार्य होगा, जब आप बड़े होंगे तो आपके जीवन का कोई और कार्य होगा, जब आप वृद्धावस्था में जा रहे होंगे तो आपके जीवन का कोई और कार्य होगा, और जब बिल्कुल जीवन के अंतिम पड़ाव पड़ाव में होंगे तो आपका कोई और कार्य होगा, कोई और ऊर्जा होगी, कोई और शारीरिक क्षमता होगी, कोई और मानसिक स्थिति होगी। ये सारी चीजें जीवन के कुछ कुछ समय के बाद पड़ाव में चेंज होती रहती है। पच्चीस पच्चीस मानिए, जैसा भी आप उसको डिवाइड कर सकते हैं। तो बोल रहे हैं कि लेटर वैदिक टाइम पीरियड के जितने भी हमें ग्रंथ मिलते हैं उससे हमें चार आश्रम दिखाई देते हैं। ओके, चार आश्रम वो कौन कौन से हैं? पहला जिसको बोला जा रहा है ब्रह्मचर्य, सेकंड वन जिसे हम बोल रहे हैं गृहस्थ, थर्ड वन जिसे हम बोल रहे हैं वानप्रस्थ, एंड लास्ट वन जिसे हम बोल रहे हैं संन्यास। ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ, संन्यास, क्या क्या है इसका मतलब? ब्रह्मचर्य का मतलब है ऐसे व्यक्ति जो सॉरी आपके जीवन का वो पड़ाव जिस पड़ाव में आपको ब्रह्मचर्य जीवन जीना। ब्रह्मचर्य जीवन बेसिकली क्या होता है? सेक्सुअल एक्टिविटी, अल्कोहलिक एक्टिविटी, इन सब से आपको दूर रहना है, ठीक है। आपको पूरा ध्यान, मतलब जीवन का जो शुरुआती पड़ाव होता है उस समय आपको पूरा ध्यान किस पर लगाना है? अपने आप पर लगाना है। उस समय आपके बॉडी में सबसे ज्यादा एनर्जी होती है, जैसे बच्चे का दिमाग ग्रो कर रहा होता है ना, मतलब सबसे ज्यादा ऊर्जा, सबसे ज्यादा दिमागी क्षमता हमें जीवन के पहले पड़ाव में दिखाई देती है। और इस समय अगर आप दूसरी एक्टिविटी में लग गए तो आप अपनी पूरी क्षमता का प्रयोग नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ बोला गया है कि जीवन का पहला पड़ाव ब्रह्मचर्य का है, जहां पर आपको कुछ सीखने पर जोर देना चाहिए। जैसे आपकी शिक्षा होनी चाहिए, आपको स्किल सीखे, आप जीवन के जीवन को समझे कि जीवन एक्चुअली है क्या, जीवन के चैलेंजेस को फेस करना सीखे। जितना ज्यादा आप यहाँ पर अपने आप पर काम करते हैं उतना सुंदर और उतना मजबूत आपके बाकी के तीनों पड़ाव गुजरते हैं, ठीक है। दूसरा पड़ाव जिसे हम बोलते हैं गृहस्थ, आजकल तो अलग हो गया, आजकल तो ब्रह्मचर्य में ही गृहस्थ चालू हो जा रहा है ना। तो दूसरा पड़ाव यहाँ पर बोला गया है गृहस्थ, जब आप अपने जीवन के दूसरे पड़ाव में कदम रखते हैं, आपका विवाह होता है, आप जो समाज है उसको आगे बढ़ाते हैं, आपके बच्चे होते हैं, और उस गृहस्थ जीवन का आनंद लेते हुए आप उन बच्चों को अच्छी शिक्षा, अच्छी व्यवस्था, एक परिवार जो है उसकी व्यवस्था कायम करते हैं, ठीक है। अगला अगला जो हमें पड़ाव दिखाई देता है उसको बोलते हैं हम वानप्रस्थ। वानप्रस्थ बेसिकली क्या इंडिकेट करता है? वानप्रस्थ इंडिकेट करता है उस समय या उस काल को जब हमें पता लगता है क्या वानप्रस्थ बेसिकली दिखाता है आपका क्या कि अब आपको थोड़ा सा जैसे होता है ना कि आज भी जैसे नई नई बहू आई है, ठीक है, बहू बड़े सारे सपने लेकर आती है कि भाई मेरा घर है, मैं अपने हिसाब से सजाऊंगी, मैं अपने हिसाब से ये करूंगी, बहुत सारी चीजें होती हैं। आ, लेकिन बहू की अभी सास भी है, है ना, और सास जो है वो वानप्रस्थ में जा चुकी है, लेकिन फिर भी उन्हें लगता है कि अभी भी वही घर की बहू है। तो कई बार क्या होता है कि एक समय पे हमें अपने बाद जो नई जनरेशन आई है उनको कुछ कुछ चीज़ें सौंपनी पड़ती हैं, क्योंकि अब उनका वो समय है कि वो उन चीज़ों को निर्धारित करे। और कई बार हम अपने गृहस्थ जीवन को छोड़ते ही नहीं, अभी भी हम गृहस्थ पकड़ के बैठे हैं, पचास साल के हो गए, साठ साल के हो गए, तो इनको कब मौका मिलेगा जो नई जनरेशन आएगी। तो यहाँ पर बोला गया जीवन का एक और पड़ाव है, जब आपके बच्चे बड़े हो जाए आप उनको आर्थिक घर की सारी जिम्मेदारियां सौंपें और सौंप कर धीरे धीरे घर मोहमाया से साइड हो जाए, ये आपका वानप्रस्थ है। नेक्स्ट हो जाएगा संन्यास। संन्यास बोल रहा है कि अब आपको घर, इन लोग, संबंध, इन सारी चीजों से दूर हो जाना है और आपको पूरी तरह एक सन्यासी का जीवन आपने देखा है कैसा होता है, ना उसको धूप का दुख, ना उसको बारिश का सुख, ना उसको कपड़े का दुख, ना उसको कपड़े का सुख, ना जीभ की चाहत कि मुझे कुछ अच्छा खाना है, वो होता है संन्यास। मतलब हर वक्त वो तृष्णा से, इच्छा से अपने आप को दूर रहता है और अपने आप में जो भी उसे चीजें मिल रही है उसी में परिपूर्ण खुद को मानता है। तो यहाँ पर यही बात है कि लास्ट जो जीवन का पड़ाव होता है वो संन्यास, जहां पर आपको पूरी तरह से ईश्वर में लीन होना और ईश्वर से तभी आप कनेक्ट हो सकते हैं, भगवान से एक्चुअली हम तभी कनेक्ट हो सकते हैं प्योरिटी के साथ अगर मैं बोलूँ तो, जब आपके अंदर की तृष्णा, इच्छा ये सब खत्म हो जाएगी। अभी भगवान से कनेक्शन का मतलब क्या है, कोई ना कोई रीजन होता है, लोग कनेक्ट होते हैं भगवान से लेकिन किसी ना किसी पर्पस लिए, भय के पर्पस से कि ईश्वर की आराधना नहीं की तो जीवन में कुछ गड़बड़ हो जाएगा। ईश्वर मतलब गॉड, किसी भी रूप में, किसी भी धर्म के मैं बात करूं, अन्य कारणों से ईश्वर की आराधना करते हैं, कुछ चाहते हैं, और ईश्वर की एक्चुअल आराधना या फिर प्योरिटी वो है जब हमारी सारी चाहत खत्म हो जाए, जब हमारे अंदर की तृष्णा, इच्छा सब मर जाए, तो वो हमें जीवन के इसी पड़ाव में मिल सकता है, क्योंकि वो सारे पड़ाव तो चाहत के ही है ना, मतलब एक तृष्णा के है। चलो आगे बढ़ जाते हैं। तो यहाँ पर यही बोल रहा है कि लेटर वैदिक टाइम पीरियड वो टाइम पीरियड है जहां पर हमें आश्रम व्यवस्था दिखाई देती है, जीवन को चार पड़ाव में विभक्त किया गया। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, उत्तर वैदिक काल में हमें बेसिकली later Vedic time period में तीन आश्रम ही दिखाई देते हैं। ये जो संन्यास वाला कंसेप्ट है ना, ये हमें बाद में दिखाई देता है, उत्तर वैदिक काल में प्रॉपरली ये हमें नहीं दिखता है, थोड़ा सा बाद में चलकर दिखाई देता है, 600 बीसी के बाद में हमें ये संन्यास वाला कंसेप्ट दिखाई देता है। जैनिज्म में भी ये हमें 600 बीसी के आसपास ही दिखाई देता है। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है, ये जीवन के आपके चार पड़ाव हैं, इसी तरह से आपको जीवन निकालना चाहिए। चलो आगे बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट क्या बता रहा है, देवता अनुष्ठान और दर्शन। यहाँ पर ये बोल रहा है कि अब जानते हैं लेटर वैदिक टाइम पीरियड के देवी देवताओं के बारे में। जब भी आप vedic age पढ़ रहे हैं, चाहे आपने पढ़ा वैदिक काल में दोनों के बारे में, अर्ली वैदिक और लेटर वैदिक, या फिर इसको हम बोल रहे हैं क्या, ऋग वैदिक काल और दूसरा जिसे हम बोल रहे हैं क्या, उत्तर वैदिक काल, ठीक है। ऋग वैदिक और उत्तर वैदिक काल। ऋग वैदिक टाइम पीरियड वो टाइम पीरियड होता है, टाइम पीरियड था जहां पर हमें पता लगता है कि प्रकृति को ही ईश्वर के रूप में मानकर पूजने लगे, यानी कि जो हमारा नेचर है ना उसी को पर्सोनिफाई कर दिया गॉड के रूप में, जो हमारी प्रकृति है ना उसी को भगवान का रूप मानकर इनके द्वारा पूजा जाने लगा। जैसे कि हमने देखा इंद्र, मित्र, वरुण, नासत्य, पूषण, सोम, ये सारे क्या है, प्रकृति ही है और प्रकृति का ही देव दैवीकरण करके उनको पूजा जाने लगा, ठीक है। पूजा जाना मतलब ऐसा नहीं कि मंदिर बना रहे या मूर्ति पूजा प्रारंभ हुई, नहीं। अर्ली वैदिक टाइम पीरियड में कोई मूर्ति पूजा नहीं होती थी। आपको मैंने बताया यज्ञ आहुति हवन ही किया जाता था, ठीक है। लेटर वैदिक टाइम पीरियड में जो देवता है ना वो बदल जाएंगे, ठीक है। यहाँ पर ये जो अर्ली वैदिक टाइम पीरियड के देवता हैं उनका महत्व धीरे धीरे कम होने लगता है और उत्तर वैदिक काल में हमें त्रिदेव का कंसेप्ट दिखाई देता है, ब्रह्मा, विष्णु, महेश, ये वाला कंसेप्ट हमें दिखाई देता है लेटर वैदिक टाइम पीरियड में। लेटर वैदिक टाइम पीरियड में भी जो पूजा की विधि थी वो वही बनी रही, हवन ही आहुति दी जाती थी, बस पहले श्लोकों का उच्चारण नहीं किया जाता था, अब क्या है मंत्रोच्चारण के साथ आहुति दी जाएगी। लेटर वैदिक टाइम पीरियड में बलि बड़ी संख्या में चढ़ेगी, यानी पहले जो है आहुति दी जाती थी किसकी, अनाज की, दूध की, घी की, लेकिन लेटर वैदिक टाइम पीरियड में आहुति दी जाएगी जानवरों की, ठीक है, उनकी बलि दी जाने लगी लेटर वैदिक टाइम पीरियड में बड़ी संख्या में। इसी वजह से एग्रीकल्चर इस समय फ्लोरिस्ड नहीं हुआ था, मैंने आपको प्रीवियस लेक्चर में भी बताया था। क्लियर हो गया। नेक्स्ट यहाँ पर क्या बोल रहा है, मतलब इसी के बारे में बता रहा है। तो लेटर वैदिक टाइम पीरियड में त्रिदेव का कंसेप्ट, लेटर वैदिक टाइम पीरियड में वही जो यज्ञ आहुति वो चलती रही, बलि बढ़ जाएगी समय, छोटे मोटे यहाँ से मूर्ति पूजा के कंसेप्ट दिखाई देते हैं, हल्के लेवल पर दिखने लगते हैं, ठीक है। तो देवता अनुष्ठान और दर्शन के बारे में जानते हैं। उत्तर वैदिक काल में उत्तरी दोआब ब्राह्मणों के प्रभाव में आर्य संस्कृति का केंद्र बन गया, यानी कि जो लेटर वैदिक टाइम पीरियड था ये पूरा का पूरा दो, जो दोआब, दोआब मतलब दो नदियों वाला क्षेत्र, तो उत्तरी दोआब वाला रीजन था, यहाँ पे हमें दिखाई देता पूरा का पूरा ब्राह्मण्स का वर्चस्व हो गया था। यज्ञ इस संस्कृति का मूल था। आपको पहले ही पता है कि आर्यंस जो है उनका कोर क्या था, यज्ञ था। जहां जहां आर्यंस दिखाई दिए हैं वहां वहां पर हमें यज्ञ अनुष्ठान दिखते थे। तो यज्ञ जो है वो इस संस्कृति के मूल में था और यज्ञ के साथ अनेकानेक अनुष्ठान और मंत्र विधियां प्रचलित हुई। मतलब जब जब यज्ञ किया जाता था तो इसके साथ हमें बड़े बड़े अनुष्ठान करते हुए और मंत्र करते हुए, मतलब कि यज्ञ के साथ बहुत सारे और भी जो एक्टिविटी थी, बड़े बड़े अनुष्ठान होते थे। जैसे आपने देखा ना राजसूय, अश्वमेध, प्रॉपर वहां पे इनविटेशन इनवाइट किया जाता था, दान दक्षिणा दी जाती, तो इस तरह के आनुष्ठानिक कार्यक्रम होते थे। शादी विवाह, बहुत सारी और चीजें हमें होते हुए दिखाई देती हैं। और इस समय हमें मंत्रोच्चारण भी दिखता है कि किस तरह से इन लोग के द्वारा मंत्रोच्चारण किया जाता था। देवताओं में दो सबसे बड़े देवता इंद्र और अग्नि अब उतने प्रमुख नहीं रहे। अब यहाँ पर दिखाई देता है एक तो ये चीज कि यज्ञ ही अभी भी हो रहा है, ठीक है।
यज्ञ में मंत्रोच्चारण चालू हो गया, पहले मंत्रोच्चारण नहीं था, अब मंत्र के साथ आहुति दी जाएगी, बड़े बड़े अनुष्ठान कराए जाएंगे। और जो पहले ऋग वैदिक टाइम पीरियड के देवता थे उनका महत्व यहाँ पर कम हो गया। जैसे इंद्र और अग्नि, 250 सूक्त इंद्र के लिए, 200 अग्नि के लिए, अब ये हमें यहाँ पर चीजें थोड़ी सी वीक होते हुए दिखाई देती है, इनका महत्व कम होते हुए दिखता है। आगे बढ़ जाते हैं, इनकी जगह किसने ले ली थी? सृजन के देवता प्रजापति को सर्वोच्च स्थान मिला। ओके, प्रजापति जिन्हें आप बोलते हैं शिव का ही एक रूप, तो बोल रहा है कि सृजन के देवता, पूरी सृष्टि का जो सृजन करने वाले हैं, इनको जो है महत्व प्राप्त हुआ। ऋग्वैदिक काल के कुछ अन्य गौड़ देवता भी प्रमुख हुए, जहां पशुओं के देवता रुद्र ने उत्तर वैदिक काल में महत्ता पाई। ठीक है, तो आपने देखा होगा बहुत सारे ऐसे मंदिर में अगर आप जाओगे तो बीच में एक मुख्य देवता लगे होते हैं, ठीक है, और उनके चारों ओर छोटे-छोटे देवताओं की मूर्तियां होती हैं। तो जो छोटे-छोटे देवता होते हैं ना, जिनकी मूर्ति इनके कंपेरेटिवली छोटी होती है, उनको बोला जाता है गौड़ देवता। तो लेटर वैदिक टाइम पीरियड में कुछ ऋग वैदिक टाइम पीरियड के देवता जो है गौड़ देवता के रूप में महत्व प्राप्त करते हैं। ये लोग आगे विष्णु को अपना पालक और रक्षक मानने लग गए कि हमारा जो पूरा का पूरा पालनहार है, ओके, हमारे जीवन का जो सरवाइव कराने वाला है, हमारे हमें जो प्रोटेक्ट करने वाला है वो कौन है? वो लोग विष्णु हैं। ठीक है, उत्तर वैदिक काल में मूर्ति पूजा के आरंभ के कुछ आभास मिलते हैं। लेटर वैदिक टाइम पीरियड में थोड़े थोड़े हमें मूर्ति पूजा का कंसेप्ट दिखेगा, बहुत माइनर लेवल पर। ठीक है, कुछ आभास मिलता है, एग्जैक्ट देखो आ, हमें नहीं पता लगता है, बस कुछ ऐसी चीजें दिखाई देती क्योंकि इस समय यज्ञ आहुति ही बेसिकली दी जाती थी। ठीक है, चलो आगे बढ़ जाते हैं, नेक्स्ट स्लाइड पर चलते हैं। देवताओं की आराधना के जो भौतिक उद्देश्य पूर्व में थे वो इस काल में भी रहे। भौतिक उद्देश्य का मतलब आप समझ रहे हैं कि आराधना क्यों की जाती थी, ईश्वर की आराधना करने के जो पहले ऑब्जेक्टिव थे अब भी वही ऑब्जेक्टिव्स बने रहे। जैसे पहले क्यों यज्ञ किया जाता था, अपने आप को शक्तिशाली दिखाने के लिए, वो इस समय भी चल रहा था। ठीक है, अपना स्टेटस ऊपर उठाने के लिए राजा कर रहा था, वो अभी भी चल रहा था। युद्ध से पहले विजय प्राप्ति के लिए, अच्छी आ, अच्छे घोड़े के लिए, शक्तिशाली पुत्रों के लिए, तो बोल रहे हैं कि ऑब्जेक्टिव्स वही रहे। यज्ञ जो जिस रीजन से पहले कराया जाता था उसी रीजन से अब भी कराया जाएगा। यज्ञ करना अधिक महत्वपूर्ण हो गया और इसके सार्वजनिक व घरेलू दोनों रूप प्रचलित हुए। मतलब बोल रहा है कि यज्ञ ना अब इतना ज्यादा महत्वपूर्ण हो गया कि इसको घरेलू रूप से सार्वजनिक रूप से दोनों ही तरीके से कराया जाता है, जाने लगा। फॉर एग्जाम्पल आज जैसे बहुत सारी हिंदू फैमिलीज हैं, वो लोग घर में भी यज्ञ कर लेते हैं, है ना, जब मन करता है, जैसे नवरात्रों वगैरह में। और सार्वजनिक यज्ञ कहाँ क्या कैसे होता है, जो पब्लिक पब्लिकली कंडक्ट कराया जाता है समाज में। ओके, तो बोल रहे हैं कि यज्ञ का इंपॉर्टेंस इतना ज्यादा बढ़ गया ना कि इस समय हमें दोनों प्रकार के यज्ञ दिखाई देते हैं, सार्वजनिक घरेलू दोनों। ओके, यज्ञ बड़े पैमाने पर यज्ञ में पशु बलि दी जाती थी, जिसे खास तौर पे पशुधन का ह्रास हुआ। देखो अर्ली वैदिक टाइम पीरियड पे या ऋग वैदिक टाइम पीरियड पे क्योंकि इनका समाज कैसा था आपको पता है, इनकी इकोनॉमी पूरी तरह से पशु पर आधारित थी, तो इस समय जो आहुति दी जाती थी अनाज वगैरह की। लेकिन लेटर वैदिक टाइम पीरियड क्योंकि एग्रीकल्चर बेस्ड इकोनॉमी हो गई, इस समय पे हमें पता लगता है बड़े लेवल पर पशु बलि दी जाएगी यज्ञ आहुति करते हुए, ठीक है। और एग्रीकल्चर बेस्ड इकोनॉमी थी तो थोड़ा पशुओं का महत्व कम हुआ, लेकिन जो इन्होंने ये काम किया बलि दी पशुओं से, इसकी वजह से इनकी एग्रीकल्चर फ्लोरिश नहीं हो पाई, उस लेवल पर फल फूल नहीं पाई। तो यहाँ पर यही बोल रहा है यज्ञ में बड़े पैमाने पर पशु बलि दी जाती थी, जिससे खास तौर पर पशुधन की हमें ह्रास या फिर उसकी कमी होते हुए दिखाई देती है। अतिथि गोघ्न कहलाते थे। गाय का इतना महत्व था कि गोघ्न कहलाया जाता था किसको, अतिथि। जब अतिथि आते थे बोले गोघ्न आ गए, ठीक है, क्योंकि उन्हें गोमांस खिलाया जाता था। तो आज हमारे जो बहुत सारे इंडियन society में बहुत सारी ऐसी फैमिलीज हैं, गौरक्षा की बात की जाती है, इवन हमारे डीपीएसपी में भी ये बात की गई है, लेकिन अलग-अलग रीजन की वजह से हमें दिखाई देता है कि और लेटर वैदिक टाइम पीरियड में भी ये थोड़ा बहुत रिचुअल के फॉर्म में प्रेजेंट था, रिचुअल के फॉर्म में। तो यहाँ पर बताया जा रहा है, क्योंकि हिस्टोरियंस ने अब इस पे कोई विवाद नहीं खड़ा करेंगे, बहुत बच्चे कमेंट लिख देते हैं, कुछ कुछ बोल के चले जाते हैं, मैंने नहीं लिखा है, किताब में लिखा है और हिस्टोरियंस ने प्रॉपर इसके एविडेंसेस पाए हैं, ठीक है। तो हमें पता लगता है यहाँ पर गौघ्न मतलब कि गौमांस जो है उन्हें खिलाया जाता था, इसलिए ये टर्म यूज किया जा रहा है। यज्ञ में कर्म के साथ साथ मंत्र पढ़े जाते थे, ये इंपॉर्टेंट है। लेटर वैदिक में ही यह मंत्र मंत्रोच्चारण चालू होता है यज्ञ आहुति देते हुए। यज्ञ करने वाला यजमान कहलाता था। यज्ञ की दक्षिणा में सामान्यतः गाय और दासियां तो दी जाती ही थी। ये अर्ली वैदिक टाइम पीरियड में भी आपने देखा पुरोहितों को गाय दी जाती थी क्योंकि गाय, गाय का बहुत महत्व था, और दूसरा दासियां दी जाती थी उनकी सेवा के लिए। साथ ही साथ इस समय हमें सोना, कपड़ा, घोड़े इनका दान देते हुए भी दिखाई देने लग गए। कभी-कभी पुरोहित दक्षिणा में राज्य का कुछ भाग भी मांग लेते थे। अब देखिए थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, अब पुरोहित मांग रहे हैं राज्य का कुछ भाग, तो दिमाग में क्वेश्चन आएगा कि ये पहले क्यों नहीं मांगा, क्योंकि पहले जमीन का महत्व ही नहीं था। पहले राजा कबीले का राजा होता था और जनरली उससे ये आकांक्षा की जाती थी कि जब भी यज्ञ वगैरह हो तो हमें दान में गाय मिल जाए, दासी मिल जाए, ये चीजें। लेकिन अब टेरिटरी आ गई, टेरिटरी का इंपॉर्टेंस बढ़ गया, एग्रीकल्चर बेस्ड इकोनॉमी हो गई, तो केवल पुरोहित गाय से खुश नहीं होंगे। पुरोहित को पता है कि इकोनॉमी खेती हर है, तो वो चाहेंगे कि अब मुझे राज्य का कोई हिस्सा मिल जाए। वो जमीन पे वहां पे क्या करते थे, कबीलाई लोगों से खेती करवाते थे और वहां से प्रोडक्शन जो है वो वो लेते थे। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखना है कि समाज में कैसे चीजें चेंज हो रही हैं। क्यों पहले गाय दान में दी जाती थी और उसका इतना महत्व था, अब यहाँ से भूदान जो है वो थोड़ा थोड़ा दिखाई देगा, क्योंकि अब भूमि का महत्व बढ़ा है। पहले पूरा ऑक्यूपेशन किस पर बेस्ड था? पशुपालन पर, और अब किस पर बेस्ड हो गया? खेती पर। तो ये ध्यान रखना है। आगे बढ़ते हैं वैदिक काल के अंतिम दौर में, यानी वैदिक काल का जो लास्ट फ़ेज़ था ना, पुरोहितों के विरुद्ध तथा यज्ञ और कर्म कांडों के विरुद्ध प्रबल प्रतिक्रिया प्रारंभ हुई। हम आपको बताएँ कि ये जो वैदिक काल का लास्ट फ़ेज़ था, जिसे आप लेटर वैदिक टाइम पीरियड कह रहे हो, और लेटर वैदिक टाइम पीरियड का भी वो टाइम पीरियड जो हमें 600 ईसा पूर्व के आसपास दिखाई देता है, बहुत जटिल स्वरूप हो चुका था। एक तो आपको वर्ण व्यवस्था दिखाई देती है, उस वर्ण व्यवस्था में आपको जो चार वर्ण थे इसमें से दो वर्ण तो हाईली सुपीरियर दिखाई देते हैं, एक वर्ण जो है वो बीच में झूल रहा होता है टैक्स पेयर के रूप में, और शूद्रों की स्थिति इनिशियली तो नहीं, लेकिन लेटर वैदिक में आगे चल के बहुत ही खराब होने लग जाती है, क्योंकि ये सारी व्यवस्था जन्म आधारित कर दी गई थी। दूसरा, समाज में हमें दिखाई दे रहा है कि जो वैदिक कर्मकांड थे इस पर इन दोनों ही वर्णों का वर्चस्व था। वैदिक कर्मकांड का महत्व इतना दिन पे दिन बढ़ता जा रहा था कि बाकी दोनों वर्ण अपने आप को इंफीरियर फील करने लग गए थे। ठीक है, एक और इकोनॉमिकली भी अगर हम बात करें तो देखो इकोनॉमिकली भी यहाँ पर हमें कुछ चीजें दिखाई देती हैं, जैसे कि आ, जो वैदिक टाइम पीरियड है इस समय बेसिकली क्या कर रहे हैं, ब्राह्मण पूजा पाठ कर रहे हैं और क्षत्रिय लड़ाई झगड़ा कर रहे हैं। और लड़ाई मतलब किसके लिए? टेरिटरी के एक्सपांशन के लिए, पहले जानवरों के लिए, अब क्षेत्र के फैलाव के लिए। अब जब भी वॉर होगा, मतलब आप किसी गली से रोज सामान लेने जाते हैं ग्रोसरी के शॉप पर, वो गली बिल्कुल शांत थी, आप डेली वहां से जाते थे, लेकिन अब वहां पे दो ऐसे परिवार आके बसे जो रोज एक दूसरे से फाइट कर रहे हैं, डेली लड़ रहे हैं, तो आप उस गली से जाएंगे नहीं, आप ढूंढेंगे दूसरा रास्ता, भले लंबा हो लेकिन हम वहां से घूम कर जाएंगे। ठीक है, ऐसे ही ट्रेड का होता है। बेसिकली जो वैश्य थे वो वही थे, ट्रेडर्स भी हुआ करते थे, तो इन्हें पता था कि जो वॉर वगैरह बहुत ज़्यादा होते हैं इससे हमारा लॉस होता है, और लॉस क्या होता है कि वॉर की वजह से जो व्यापार है वो काफ़ी ज़्यादा प्रभावित होता है। ठीक है, तो वो इसके बहुत ज़्यादा पक्षधर नहीं थे। दूसरा, हमें पता लगता है कि <clears throat> वर्ण व्यवस्था में हमें आ, कुछ और चीज़ें सामने आती हैं, जिसे पता लगता है कि जो आपके बाकी दो वर्ण है ना वो कुल मिला के बहुत सहज महसूस नहीं कर रहे थे। कर्मकांडीय व्यवस्था, युद्ध का होना, और वैदिक जो टेक्स्ट है उसमें लिखा गया है ब्याज लेना गलत माना गया है, सूद पर पैसे चलाना, और वणिक लोग जो वैश्य लोग थे वो ये काम करते थे, तो उनके लिए ये चीज़ें अच्छी नहीं थी। ठीक है, आ, एक पॉइंट और है वो मुझे ध्यान नहीं आ रहा है, एक सेकेंड, ठीक है, अभी याद आता है तो फिर मैं आपको बताती हूँ। तो ये कुछ ऐसी चीजें हमें चलते हुए, हाँ, गाय का सॉरी जानवरों का बहुत ज्यादा जो बलि दिया जा रहा था लेटर वैदिक टाइम पीरियड में, इससे भी वैश्य वर्ण खुश खुश नहीं था, क्योंकि आपको पता है कि एग्रीकल्चर में जानवरों का बहुत महत्व है, लेकिन अगर जानवरों की बड़ी संख्या में बलि दी जाएगी, पशुधन की हानि होगी, तो खेती हर व्यवस्था कैसे आगे बढ़ेगी, प्रोडक्टिविटी कैसे बढ़ेगी, उत्पादकता कैसे बढ़ेगी। तो इस वजह से कुल मिलाकर यहाँ पर हमें चीजें कॉम्प्लिकेटेड होते हुए दिखाई देती है, ठीक है। 600 ईसा पूर्व के आसपास उपनिषदों का संकलन हुआ। अब क्योंकि अब यहाँ पर आप सही फील नहीं कर रहे तो हमें आगे क्या दिखाई देते हैं, उपनिषद दिखाई देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमें यही पता लगता है कि जो वैदिक टाइम पीरियड में कर्मकांडीय व्यवस्था, अन्य व्यवस्था जटिल स्वरूप होता हुआ दिखता है, उस जटिल स्वरूप से दोनों जो अन्य वर्ण है, चाहे हम वैश्य की बात करें, शूद्र की बात करें, वो निकलना चाह रहे थे। और इसी चाह में हमें पता लगता है किसका संकलन हो जाता है, उपनिषदों का संकलन होगा। उपनिषद जो पहली बार बात करेंगे आत्मा की, ब्रह्म की, कि आत्मा और ब्रह्म का मिलन कैसे होगा, ठीक है, क्योंकि वर्ण व्यवस्था में तो आत्मा ब्रह्म मिलन की बात नहीं की गई थी, वहां तो वैदिक कर्मकांड की बात की गई थी, उससे भी बाकी दोनों वर्णों को थोड़ा या ज्यादा दूर रखा गया था, ठीक है। इन दार्शनिक ग्रंथों ने कर्मकांड की निंदा की। उपनिषद एक दार्शनिक ग्रंथ है और इसने बोला कि नहीं, ये जो कर्मकांड है इसकी आवश्यकता नहीं है, और सम्यक विश्वास और ज्ञान पर बल दिया कि आपको दृढ़ता से विश्वास करना होगा, आपको ज्ञान अर्जित करना होगा, और इसके बल पर आत्मा और ब्रह्म, आत्मा मतलब जीव, ब्रह्म मतलब ईश्वर, इन दोनों का मिलन हो सकता है बिना इस कर्म कर्मकांडी व्यवस्था के। उपनिषदों ने आत्मा को पहचानने और आत्मा तथा ब्रह्म के संबंध को सही रूप में बल दिया। तो उपनिषद आगे हमें दिखाई देते हैं कब, जब जो वैदिक स्वरूप है वो बहुत ज्यादा कर्मकांडीय हो जाता है लेटर वैदिक टाइम पीरियड में, तो उसके एक सब्सटीट्यूट के रूप में, या फिर वो सॉरी उससे जो लोग बिल्कुल आ, एक तरह से बोल सकते हैं कि आ, आ, पूरी तरह से परेशान हो चुके थे, दो वर्ण के जो अन्य लोग थे, वैश्य शूद्र जो उसे निकलना चाह रहे थे, उनके लिए यहाँ पर हमें उपनिषद का कंसेप्ट दिखाई देता है, ठीक है। आगे बढ़ जाते हैं। उत्तर वैदिक काल में कई महत्वपूर्ण परिवर्तन हुए, प्रादेशिक राज्यों की शुरुआत हुई, यानी यहाँ से प्रदेश वाला राज्य बनेगा, एक क्षेत्र पूरा का पूरा हमें बनते हुए दिखाई देता है। युद्ध केवल पशुओं को हथियाने के लिए नहीं बल्कि राज्य क्षेत्र पर कब्जा करने के लिए भी होने लगा। तो मुझे नहीं लगता है कि जिन भी स्टूडेंट ने यहाँ पे प्रीवियस लेक्चर लिया होगा उनको ये सब समझाने की जरूरत है। हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके थे कि अर्ली वैदिक टाइम पीरियड में किसका महत्व था, पशुओं का महत्व था, ठीक है, और लेटर वैदिक टाइम पीरियड में किसका महत्व हो गया, भूमि का महत्व हो गया, क्योंकि यहाँ पर इकॉनमी इनकी एनिमल हस्बेंड्री बेस्ड थी, यहाँ पर इकोनॉमी इनकी एग्रीकल्चर बेस्ड हो गई। तो बस यहाँ पर यही बोल रहा है कि युद्ध केवल पशुओं को हथियाने के लिए नहीं बल्कि राज्य क्षेत्र पर, यहाँ पर ये वाला मोटिव तो चल ही रहा था, लेकिन क्योंकि अब भूमि का महत्व बढ़ गया तो अब जब राजा वॉर लड़ता था तो दूसरे की टेरिटरी पर भी कब्जा करता था। अश्वमेध यज्ञ इसी का एक एग्जाम्पल है, ठीक है। आरंभिक वैदिक काल का प्रधान पशुचारी समाज से अब कैसा हो गया, कृषि आधारित समाज हो गया या कृषि प्रधान समाज हो गया। तो ये सारी चीजें आप कनेक्ट कर लेंगे बहुत इजीली।
ब्राह्मणों के सहयोग के बावजूद राजन्य या क्षत्रिय राजतंत्र की स्थापना नहीं कर पाए। जब तक कोई राज्य कैसे चल सकता है आ, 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 कोई भी राज्य कैसे चल सकता है जब तक उसके पास में प्रॉपर टैक्सेशन सिस्टम ना हो प्रॉपर सेना ना हो। तो बोल रहे हैं कि ब्राह्मण्स ने बहुत सहयोग किया राज्य राजा को कैसे उन अलग अलग तरह के यज्ञ करा के उनकी शक्ति बढ़ाने में। इसी तरह राजाओं ने भी बड़े बड़े दान दिए ब्राह्मणों को लेकिन फिर भी प्रॉपर जो राजन्य सिस्टम है एक राज्य वाला स्ट्रक्चर है वो हमें नहीं दिखाई देता है क्योंकि ना तो इनके पास में एक निश्चित सेना थी स्थायी सेना थी और स्थायी सेना या अन्य व्यवस्था ना होने का क्या कारण था? क्योंकि टैक्सेशन सिस्टम प्रॉपर डेवलप नहीं हुआ था और कर व्यवस्था पूरी तरह से लागू नहीं होने का क्या कारण था? क्योंकि इस समय हमें सॉरी क्योंकि इस समय हमें उस लेवल की उत्पादकता नहीं दिखाई देती है। ओके और उत्पादकता क्यों नहीं दिखती है? भले कृषि चालू हो गया लेकिन एक तो कृषि में लोहे के आ, फाल वाले हलों का प्रयोग बहुत ज्यादा नहीं दिखाई दे रहा हमें लकड़ी के ही फाल वाले हल का प्रयोग कर रहे हैं। दूसरा हमें दिखाई दे रहा है कि पशुधन में हाँ, कमी हो रही है यानी कि जो बलि दे रहे हैं ना उससे भी काफी ह्रास हो रहा है ठीक है? तो इन दोनों रीजन की वजह से एग्रीकल्चर तो हो रहा है लेकिन एग्रीकल्चर उस लेवल पे नहीं हो रहा है कि बड़ी उत्पादकता दे दे उत्पादकता बढ़ती तो टैक्स लेते टैक्स लेते तो उससे परमानेंट स्टैंडिंग आर्मी रखते और प्रॉपर राज्य वाला स्ट्रक्चर डेवलप हो जाता लेकिन ये नहीं हो पा रहा है। लेटर वैदिक टाइम पीरियड में इन दोनों वर्णों के एक दूसरे को सपोर्ट करने के बाद इधर है ब्राह्मण और इधर है क्षत्रिय। ओके लेकिन यहाँ पर हमें एक चीज क्या दिखाई दी कि जो दूसरा वर्ण है वैश्य और सॉरी तीसरा वर्ण है वैश्य और शूद्र चौथा वर्ण, ये दोनों जरूर वैदिक कर्मकांडी व्यवस्था से परेशान हो गए और यहाँ पर हमें उसके सब्सटीट्यूट के रूप में उपनिषद दिखाई देगा जो दर्शन की बात करेगा आत्मा और ब्रह्म की। और इसके बाद जो अगला चैप्टर मैं आपको कराने वाली वो है बुद्धिज्म जैनिज्म। तो इसी वजह से यहाँ पर हमें बौद्ध और जैन धर्म जैसे सॉरी बौद्ध और जैन जैसे धर्म दिखाई देते हैं क्योंकि लोग जो थे ना ये दोनों वर्णों के वो इससे त्रस्त हो चुके थे ठीक है? आई होप यहाँ तक सभी के समझ में आ गया होगा। तो ये हो गया हमारा चैप्टर कंप्लीट। कुछ बच्चे बोल रहे थे इंडस वैली सिविलाइजेशन का पार्ट टू नहीं हुआ। देखिए एक्चुअली पार्ट टू वाला कंसेप्ट ही नहीं है। यहाँ पर एक ही पार्ट में सॉरी एक ही वीडियो में हमें पूरा चैप्टर कंप्लीट कराना है। तो वो वाला जो पार्ट रह गया है ना किसी भी दिन मैं उसको अपलोड करा दूंगी किसी दिन एक्स्ट्रा क्लास के रूप में ठीक है? तो आप लोग उसकी टेंशन बिल्कुल मत लीजिए। ये हमारा यहाँ पर आ, जो लेटर वैदिक है चैप्टर कंप्लीट हो गया पूरा का पूरा। वैदिक टाइम पीरियड तीन चैप्टर है हमारी बुक में। पहला आर्यंस की बात कर रहे हैं उनके ओरिजिन की बात कर रहे हैं। सेकंड ऋग वैदिक या early Vedic time period third उत्तर वैदिक या लेटर वैदिक टाइम पीरियड और फाइनली यहाँ पर हम इसे कंक्लूड कर चुके हैं। अब जो हमारा नेक्स्ट चैप्टर होगा वहां पर हम पढ़ेंगे बौद्ध और जैन धर्म के बारे में बुद्धिज्म और जैनिज्म के बारे में। तो चलिए फिर मिलते हैं हमारे नए सेशन में। तब तक अपना ध्यान रखिए रिवीजन करते रहिए। Thank you.